Hello everyone, welcome back. तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, हम बना रहे थे e commerce full stack website using Angular and Spring Boot. And पिछले वीडियो में हमने गाइस फ्रंट एंड को बैक एंड के साथ कनेक्ट करना स्टार्ट किया था, ठीक है। हमारा N G R X store जो है वो सेटअप किया था। इसके अलावा एरर को कैसे हैंडल करते हैं फॉर्म में वो भी मैंने आपको बताया था, एंगुलर में फॉर्म को कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। एंड इसके साथ ही गाइस हमने यूज़र की API इंटीग्रेट की थी, लाइक यूज़र को रजिस्टर करने के लिए, लॉगिन करने के लिए एंड यूज़र प्रोफाइल को गेट करने के लिए। ये तीनों API जो है वो हमने पिछले वीडियो में इम्प्लीमेंट कर ली थी। अब टुडे इस वीडियो में क्या करेंगे कि जैसे यहाँ पर मैं किसी भी एक पे जाऊँगा ना, लाइक यहाँ पर मेन कुर्तास पे जा रहा हूँ तो मेरे पास सारे कुर्तास वगैरह आ रहे हैं, ठीक है। इसके साथ ये पेजिनेशन वगैरह ऑल, इसको फिर वेट, यहाँ पर मुझे पेज नंबर वन देना पड़ेगा, ठीक है। सो यहाँ पर पेज नंबर वन एंड या ये फिल्टर वगैरह ये सारी फंक्शनैलिटी, इसके बाद ये सॉर्टिंग की high to low, low to high, ठीक है। ये सारी फंक्शनैलिटी गाइस जो है वो टुडे हम इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। और इसके बाद अब किसी भी प्रोडक्ट पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। सो यहाँ से मैं प्रोडक्ट डिटेल पेज में आ जाऊँगा एंड यहाँ से मैं इसमें प्रोडक्ट को कार्ड में ऐड कर सकता हूँ। इसके साथ ही गाइस मैं इसकी क्वांटिटी वगैरह अपडेट कर सकता हूँ, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी वन है तो मैं यहाँ पर टू थ्री कर सकता हूँ। एंड जैसे गाइस वन होगी तो ये बटन जो है वो डिसेबल हो जाएगा। इसके बाद मैं किसी भी प्रोडक्ट को रिमूव भी कर सकता हूँ, आप देख सकते हैं। एंड चेकआउट पे क्लिक करके गाइस यहाँ से मैं एड्रेस दे के Order को क्रिएट कर सकता हूँ, ठीक है। जैसे मैं डिलीवर here पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने मुझे ये ऑर्डर समरी पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया है। सो या गाइस ये सारी API टुडे हम इंटीग्रेट करने वाले हैं। So without wasting any time now let's get started guys. Okay guys, तो अब बाकी की API इंटीग्रेट करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो मैं इसको स्टार्ट कर लूँगा सर्वर को, एन जी सर्व हाइफन ओ करके। एंड पावर सेल में नहीं हो रहा है तो मैं सी एम डी यहाँ से ओपन कर लूँगा, command prompt N G serve hyphen O, हाँ ठीक है। सो प्रोडक्ट से स्टार्ट करेंगे गाइस, ठीक है। ये प्रोसेस हो रहा है तो इसको होने देते हैं। एंड uh, या ये मेरा हो चुका है कंप्लीट। अब uh, क्या करूँगा, सबसे पहले तो मैं लॉग इन कर लेता हूँ, ठीक है, यूज़र से। So Ram at the rate Gmail dot com and यहाँ पर पासवर्ड दे दूंगा one two three four five six seven eight.
ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर राम आ चुका है। एंड, uh, या अब क्या करेंगे, इसको मैं मिनिमाइज़ कर दूंगा, इसकी ज़रूरत नहीं है अब। हाँ, और अगर ज़रूरत पड़ी तो ओपन कर लेंगे। ठीक है, आ, सबसे पहले तो, अ, ये जो सभी टैब्स है इनको क्लोज़ कर दूंगा अननेसेसरी, क्योंकि इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। एंड, uh, यूज़र को यहाँ से मिनिमाइज़ करूँगा, ऑथ को भी मिनिमाइज़ करूँगा। एंड, uh, स्टेट के अंदर what I am gonna do, एक और डायरेक्टरी बनाऊंगा जिसको नेम दे दूंगा प्रोडक्ट, प्रोडक्ट। ठीक है, एंड, uh, पिछली बार जो हमने यूज़र सर्विस बनाई थी ना, let me copy this user service, और maybe let's, uh, start from scratch. Okay, so product dot, uh, service dot T S and product dot action dot T S. ठीक है, इसके अंदर सारे एक्शंस रखेंगे। So let me first complete all the actions. Export कर लेंगे const find product by category, category request. ठीक है, सो ये हमारे एक्शन का नेम हो गया। अब यहाँ पर हम क्रिएट एक्शन का यूज़ करेंगे जो कि आएगा N G R X store से। क्रिएट एक्शन, एक्शन को क्रिएट करने के लिए अब यहाँ पर मुझे देना है प्रोडक्ट। गाइस ये आइडेंटिफायर है, आपको कुछ इस तरह से इसको देना है। ठीक है, और maybe let me do this, यहाँ पर अब मुझे ये देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, यहाँ पर नेम दे देना है find products by category request. Okay, and यहाँ पर प्रॉप्स दे देना है अगर हम कोई देना चाहे तो, लेकिन इसमें कोई प्रॉप्स नहीं आएगा तो मैं यहीं तक रखूँगा इसको। ऑलराइट, क्योंकि रिक्वेस्ट में कोई प्रॉप्स नहीं आएगा। इसके बाद now let me copy this, control Z control V. अब find product by category request की बजाय यहाँ पर मैं सक्सेस दे दूंगा एंड यहाँ पर सक्सेस। ओके, एंड यहाँ पर मैं दे दूंगा प्रॉप्स एंड पेलोड में दूंगा मैं एनी। ओके, अब प्रॉप्स को मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा N G R X store से। सो ये हो चुका import. So find product by success, find product by category success. Guys ये एक्शन जब डिस्पैच होगा ना तो हमें एक पेलोड मिलेगा जिसमें होगा हमारा सारा प्रोडक्ट्स, ठीक है, अरे ऑफ प्रोडक्ट्स होगा। सो इसलिए मैंने यहाँ पर पेलोड में ये लिया है। And now let me copy this, control Z, and यहाँ पर सक्सेस के बजाय मैं लूँगा फेलियर, एंड uh, यहाँ पर मैं दे दूँगा फेलियर, एंड यहाँ पर मैं दे दूँगा एरर। अब पेलोड की जगह यहाँ पर आएगा एरर, ठीक है। अगर फेल होता है तो मुझे कोई एरर मिला तो मैं इसको इस तरह कुछ हैंडल करूँगा, ठीक है। बाकी सब ऐसे ही रहेगा। अब सेम ये तो था फाइंड प्रोडक्ट बाय कैटेगरी के लिए। अब फाइंड प्रोडक्ट बाय आईडी के लिए भी हम दे देते हैं यहाँ पर। सो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जितनी भी कैटेगरी है ना, ठीक है, कंट्रोल डी, इसमें मैं आईडी दे दूंगा एंड that's it, हमारा काम हो जाएगा। हाँ, कंट्रोल जेड यहाँ से, ठीक है, control D ID. Okay, so find product by category था, इसके बाद find product by ID request, इसमें find product by ID request ये हो चुका। इसके बाद सक्सेस में हाँ पेलोड आ चुका, ठीक है। ये पेलोड में हमारे पास प्रोडक्ट डिटेल होगी एक प्रोडक्ट की, ठीक है, जो, जो भी हम आईडी पास करेंगे उसकी। एंड इसके अलावा find product by ID failure, ठीक है, अगर फेल होता है तो failure. And one more thing guys, I guess, hmm, okay, no problem, let's do this now. So ये तो गेट रिक्वेस्ट होने वाली है। Okay, so now let's start service, product service. ये इसका एक्शन कंप्लीट हो चुका है। So let's do this here, injectable, provide it in, यहाँ पर रूट दे देंगे।
Export class service, okay, and यहाँ पर API base URL equal to base API URL, ठीक है, जो कि हमने कॉन्फ़िग में डिफाइन किया था ना, इसको यहाँ पर इंपोर्ट कर लेंगे। इसके बाद what I'm gonna do, यहाँ पर एक मेथड बना देते हैं हेडर के लिए। सो प्राइवेट गेट हेडर, जिसको हम रखेंगे H T T P, H T T P headers, and यहाँ पर कॉन्स्ट टोकन, टोकन में ले लेंगे local storage, local storage dot get item, and यहाँ पर दे देंगे जे डब्ल्यू टी, एंड यहाँ पर मुझे इक्वल टू देना पड़ेगा, यहाँ पर आ जाएगा लोकल स्टोरेज, ठीक है। सो पहले तो टोकन निकाल लिया, आ, इसके बाद यहाँ से एक न्यू हेडर क्रिएट करके पास कर दें, रिटर्न कर देंगे। So H T T P headers and dot set, इसमें टोकन सेट कर देंगे ऑथोराइजेशन में, ऑथोराइजेशन, एंड यहाँ पर बेरर टोकन सेट करेंगे। So bearer token constructor private store store private HTTP HTTP client, private router router Private route activate route, find products by category, and यहाँ पर आ जाएगा product request. Uh, let me do this and give it here any. Okay, so हमारी पहली मेथड यहाँ पर फाइंड प्रोडक्ट बाय कैटेगरी, इसको स्टार्ट करते हैं अब। सो, इसमें क्या क्या चीज़ होगी, कॉन्स्ट कलर्स, इसके बाद साइजेस, इसके अलावा min price, max price, then, uh, min discount, min discount, category, category, इसके बाद, uh, stock, then sort, then page number, ठीक है, पेज नंबर भी आएगा। इसके अलावा पेज साइज, एक पेज में हमें कितने प्रोडक्ट चाहिए, और सेट एफ, एंड, uh, इसके इक्वल टू यहाँ पर दे देंगे reg data, that's it. Okay, so reg data में से ये सारे, अ, डिटेल्स हम निकालेंगे क्योंकि इसकी हमें ज़रूरत पड़ने वाली है यहाँ पर। एंड, uh, इसके बाद let params equal to new H T T P params, ठीक है। अब ये क्यों आएगा गाइस, क्योंकि जो हमारी, अ, यू आर एल है ना, इसमें हम पराम्स सेट करेंगे, ठीक है, इसका यूज़ करके। So dot set colour and colour में दे देंगे कलर्स, इसके बाद डॉट सेट, अ, साइज, साइज में दे देंगे साइजेस हमने जो यहाँ पर ली है, dot set sorry set minimum price, Minimum price dot set max price. ठीक है, इस तरह आपको सभी ऐड कर देनी है, आ, सभी पैरामीटर ऐड कर देने हैं। डॉट सेट मैक्स प्राइस के बाद min discount, min discount, okay, and यहाँ पर दे देना है min discount, then category, हाँ, एंड यहाँ पर category set stock, stock, then set sort, then, uh, set page number, uh, page number, इसके बाद page number, then set page size, page size, page size, okay, और शिफ्ट एफ करेंगे इसको। Alright, now const headers equal to, यहाँ से this dot, uh, get header जो हमने बनाया था वो ले लेंगे। हम्म, ये क्या बोल रहा है, class number can not have the const keyword. अच्छा, इसको मुझे यहाँ से निकाल के यहाँ पर देना था इसके अंदर, ठीक है, ओके। अब रिक्वेस्ट करते हैं गाइस यूआरएल का यूज करके। So return this dot H T T P dot get, यहाँ पर हमें यूआरएल देनी है। So this dot API base URL, इसके बाद यहाँ पर एंड पॉइंट देना है API products, products, and यहाँ पर मुझे देना है हेडर्स, और हेडर्स के साथ मुझे पराम्स भी दे देना है, ठीक है। ऑलराइट, अब इसके ऊपर पाइप लगाएंगे जो भी डेटा आएगा उसको हैंडल करने के लिए। सो मैप, इसके बाद यहाँ पर मुझे डेटा मिलेगा, सो एनी कर देते हैं इसको, and find product category by success call करेंगे यहाँ पर।
But before this let me console something. So console dot log and products data दे देते हैं एंड यहाँ पर डेटा को कंसोल कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम रिटर्न कर सकते हैं find product by I category success, ये वाला। एंड इसमें मुझे पेलोड देना है, पेलोड में दे दूंगा डेटा। अच्छा क्या दिक्कत आ रही है, let me check payload. So expected zero argument but got one find product by category success. Okay, first let me fix this. So quick fix करूंगा and add import from rg checks कर लूंगा। एंड अब इसको देखते हैं क्या दिक्कत है, आ, क्योंकि इसको हमने यहाँ पर एक आ, अच्छा इसको कुछ इस तरह कॉल करना पड़ेगा, then it will work. हाँ यहाँ पर भी दिक्कत है, यहाँ पर भी एंड यहाँ पर भी, ठीक है। सो ये जो हमारा find product by category success है ना, यहाँ पर ये पेरेंथेसिस हमने नहीं दिए थे इसलिए वो दिक्कत आ रही थी। अब ये जा चुकी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। ना अब इसको कैच करने के लिए अगर कोई कैच मिलता है तो हमें आ, इसके लिए कैच एरर भी देना पड़ेगा यहाँ पर। एंड ओके then अगर कोई एरर मिला इसको भी हम एनी दे देंगे टाइप। एंड uh, यहाँ पर रिटर्न ऑफ इसमें find product by category failure, अगर फेल होता है तो ठीक है। सो फेलियर को यहाँ पर हैंडल करेंगे एंड इसमें दे देंगे error dot response, error dot response and error dot response data dot message error dot response data dot message else error dot message. Okay, अब कैच को मैं यहाँ पर एक मिनट, अच्छा यार ये ऐसा क्यों आ रहा है। Okay quick fix and या इंपोर्ट कर लेंगे इसको भी। कैच एरर को ओके, मैप के साथ इसको भी इंपोर्ट कर देते हैं, ठीक है, मैन्युअली। अच्छा, कैच एरर तो ऑलरेडी है, सो अब क्या दिक्कत आ रही है, मैप एंड यहाँ पर मुझे ये देना पड़ेगा, ठीक है, इसलिए दिक्कत आ रही थी। ओके, now it's great, ये हमारा जो फाइंड प्रोडक्ट बाय कैटेगरी था वो आ चुका। अब फाइंड प्रोडक्ट बाय आईडी को करते हैं, तो इसको मैं कॉपी करूंगा एंड इसको ही मॉडिफाई कर दूंगा। So what I am gonna do, find product by category की जगह फाइंड प्रोडक्ट बाय आईडी दे दूंगा यहाँ पर। एंड अब इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है तो इसको रिमूव करूँगा, एंड इसकी भी ज़रूरत नहीं है, इसको भी यहाँ से कर दूंगा रिमूव। ओके, एंड पराम्स में मुझे केवल आईडी भेजनी है और वो भी मैं यहाँ से भेज दूंगा, ठीक है। अब हेडर निकाल लिया फाइंड प्रोडक्ट बाय आईडी। इसके बाद बेस यूआरएल को थोड़ा बहुत चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पर आईडी देना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर मुझे देना है प्रोडक्ट आईडी, ठीक है। एंड ये जो प्रोडक्ट आईडी है वो मुझे मिलेगी यहाँ से, प्रोडक्ट आईडी, that's it. अब इसके बाद find product by category success की जगह यहाँ पर मैं आईडी सक्सेस दे दूंगा, आईडी सक्सेस, एंड यहाँ पर भी आईडी फेलियर दे दूंगा, ठीक है। बाकी का काम तो ऐसे ही रहेगा। प्रोडक्ट डेटा, प्रोडक्ट डिटेल्स दे देता हूँ, डिटेल्स, प्रोडक्ट डिटेल्स, हाँ ये भी सेम रहेगा I guess. और वन मोर थिंग करनी पड़ेगी गाइस, इतना काम होने के बाद let me first, okay, so यहाँ पर अब इसके ऊपर मुझे पाइप लगानी पड़ेगी, ठीक है। So let me do this dot subscribe action and this dot store dot dispatch and यहाँ पर मुझे देना पड़ेगा एक्शन। ओके, अब यही मुझे करना है सेम चीज़ विद this यहाँ पर भी, ठीक है, ताकि जो भी एक्शन कॉल हो वो डिस्पैच हो जाए यहाँ से। अब जब वो डिस्पैच होगा तो वो रेड्यूसर के साथ कनेक्ट करेगा एंड रेड्यूसर में डेटा सेट करेगा। सो अब इसके लिए हमें रेड्यूसर भी लिखना पड़ेगा यहाँ पर। So let's do this product dot reducer dot T S, okay, and या let's do this export, I guess इसको एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं, कॉन्स्ट इनिशियल स्टेट, पहले मैं यहाँ पर एक इनिशियल स्टेट बना लेता हूँ जिसमें प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट्स में सारे प्रोडक्ट्स रहेंगे, लोडिंग फॉल्स रहेगा बाय डिफ़ॉल्ट, इसके बाद एरर नल रहेगा बाय डिफ़ॉल्ट, एंड, uh, यहाँ पर दे देता हूँ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट। सो ये फाइंड बाय कैटेगरी जो आएगा ना, सॉरी फाइंड बाय आईडी, वो केवल एक होगा, तो प्रोडक्ट डिटेल्स यहाँ पर हम दे सकते हैं, otherwise let me give it product details या फिर प्रोडक्ट ही रहने देते हैं, ठीक है। एंड, uh, नाउ इसको करेंगे एक्सपोर्ट कॉन्स्ट प्रोडक्ट रिड्यूसर, ठीक है, एंड, uh, क्रिएट रिड्यूसर। ओके, यहाँ पर अब मुझे पहले तो इनिशियल स्टेट देना पड़ेगा इसका जो भी है। सो ये इनिशियल स्टेट आ गया। अब इसके बाद हम सारे मेथड यहाँ पर डिफाइन करेंगे कि ऑन प्रोडक्ट रिक्वेस्ट पे वगैरह पे क्या होना चाहिए, सक्सेस पे क्या होना चाहिए, वो सब, ठीक है। So find product by ID success, sorry find product by category success पहले बना लेते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर मुझे स्टेट मिलेगा जो कि होगा मेरा पेल, अ, ये वाला इनिशियल स्टेट, एंड इसके बाद यहाँ पर मेरा पेलोड आ जाएगा, एंड then यहाँ पर मुझे रिटर्न करना है, अ, स्टेट जो ऑलरेडी स्टेट में है वो। इसके बाद प्रोडक्ट्स को अपडेट करना है इसमें, products payload and content, content में मुझे देना है payload dot content and loading में मुझे देना है फॉल्स। ओके, इसको करूँगा कॉपी, यहाँ पर कर दूंगा पेस्ट। अब find product by category failure दे दूंगा यहाँ पर।
ठीक है, फेलियर में यहाँ पर आएगा error instead of payload. Alright, and यहाँ पर ये सब कुछ मुझे नहीं करना है, केवल लोडिंग फॉल्स करना है एंड एरर में मुझे दे देना है error, that's it. Okay, so ये काम हो जाएगा मेरा कंप्लीट। अब लगे हाथ यहाँ पर गाइज आप मल्टीपल एक्शन दे सकते हैं, ठीक है। सो मैं यहाँ पर find product by ID failure भी दे देता हूँ, find product by ID failure and इसको कर दूंगा रिमूव। यहाँ पर प्रोडक्ट में दे दूंगा पेलोड एंड कंटेंट वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसको कर दूंगा remove. Okay, hmm okay, find product by ID success, तो स्टेट जो रहेगा वही रहेगा। इसमें प्रोडक्ट जो हमारा प्रोडक्ट है इसको हम करेंगे यहाँ पर अपडेट। सो यहाँ पर आ जाएगा पेलोड एंड लोडिंग में फॉल्स, that's it, ठीक है। सो ये इसका रिड्यूसर का काम भी ख़त्म हो चुका। अब क्या करेंगे, इस रिड्यूसर को यहाँ पर हमें रजिस्टर करना पड़ेगा। So let me alt shift F and यहाँ पर दे देते हैं प्रोडक्ट रिड्यूसर, प्रोडक्ट में product reducer. Okay, so that's it product के लिए। अब कार्ट एंड uh, कौन सा बचा है, कार्ट एंड ऑर्डर का बचा है, ठीक है। So let's do this, cart को भी कंप्लीट कर ही लेते हैं। सो कार्ट एक्शन में मेरे पास कौन कौन से एक्शन आएंगे, सबसे पहले तो add item to cart, okay, इसके बाद गेट कार्ड के लिए आएगा एंड रिमूव कार्ड आइटम के लिए आएगा, अपडेट कार्ड आइटम के लिए भी आएगा, ठीक है। I think uh, दो तीन है। So let's complete this.
हम्म, और गाइस मैं क्या कर सकता हूँ कि चाहूँगा यहाँ पर अपने प्रोजेक्ट्स में सारे यहाँ से एंगुलर में ई कॉमर्स को ओपन करता हूँ एंड, uh, यहाँ से let me copy cart actions. Okay, so copy and, uh, don't worry guys, मैं आपको एक बार, uh, इसको एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। Cart and, uh, cart dot action dot T S. अब गाइस मैं यहाँ पर कॉपी पेस्ट क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि अब मैंने आपको प्रोडक्ट में बताया, ठीक है, कैसे आपको एक्शन बनाना है, कैसे रिड्यूसर बनाना है, कैसे, अ, सर्विस को लिखना है, ठीक है, और इसके बाद कैसे आपको, अ, रजिस्टर करना है। सो बार-बार एक ही चीज़ दोहराने का कोई मतलब नहीं है, अ, हम ज़्यादा से ज़्यादा टाइम यहाँ पर बचा सकते हैं, ठीक है। सो ओके, ये जो मैंने अभी आपको कॉपी पेस्ट करके बताया वो है add item to cart request, इसके बाद ऐड आइटम कार्ट सक्सेस, इसमें यहाँ पर पेलोड वगैरह लिया है, and add item to cart failure, ठीक है। इसके बाद गेट आइटम के लिए है, सॉरी गेट कार्ड के लिए। अब ये क्या चीज़ है कि जब, आ, जब भी कोई यूज़र लॉग्ड इन होगा ना तभी उसका कार्ड गेट हो जाना चाहिए, ठीक है। जब कोई कार्ड आइकन पे क्लिक करे तो कार्ड गेट हो जाना चाहिए। So get cart item request, get cart item success and get cart item failure. अब इसके बाद रिमूव कार्ड आइटम्स, ठीक है, हमने जो भी आइटम्स कार्ड में ऐड की है इसको रिमूव करने के लिए remove cart item request, remove cart success and remove cart item failure. इसके बाद आ, अपडेट कार्ड आइटम। अब अपडेट कार्ड आइटम गाइस क्या चीज़ है कि हम आइटम को, आ, इंक्रीज वगैरह कर सकते हैं, डिक्रीज वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। लाइक मैंने कोई आइटम ऐड की है तो मैं इसका, आ, वन टू थ्री क्वान्टिटी, आ, अपडेट कर सकता हूँ, ठीक है। और अगर ज़्यादा क्वांटिटी हो गई तो मैं इसको रिड्यूस भी कर सकता हूँ, लाइक, आ, फाइव में से फोर कर सकता हूँ, थ्री कर सकता हूँ, तो इसलिए update cart item. Okay, now let's write, uh, another cart service. अब यहाँ पर मैं दे देता हूँ cart service dot T S and इसमें भी क्या करूँगा कि जाऊँगा यहाँ पर एंड कार्ट सर्विस ये जो है इसको करूँगा कॉपी एंड यहाँ पर दे दूँगा कंट्रोल we. Okay, इसको भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले तो बेस यूआरएल मैंने इंपोर्ट की है, इसके बाद यहाँ पर हेडर को डिफाइंड किया है, प्राइवेट हेडर, बट ये I guess it's not working. Get cart and add item to cart.
ओके, इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं इसको रिमूव करता हूँ, तो इस डॉट वाला। ओके, सो पहले तो बेस यूआरएल को इंपोर्ट कर लिया। इसके बाद मैंने यहाँ पर कंस्ट्रक्टर में store H T T P client, router and active route, ये फोर चीज़ें डिफाइंड की है। इसके बाद आते हैं ऐड का आइटम, ऐड आइटम कार्ड पे, ठीक है। सो ये हमारी पहली मेथड है ऐड आइटम टू कार्ट। इसमें रिक्वेस्ट डेटा मैंने लिया है। इसके बाद ये हमारी यूआरएल हो गई, ठीक है। सो बेस यूआरएल, इसके बाद end point API cart and add. इसके बाद यहाँ पर मैंने हेडर क्रिएट किया है, आ, की, आ, किया है नया header. So new headers equal to authorization bearer token local storage dot get item J W T यहाँ पर दे दिया मैंने इसमें, एंड कंटेंट टाइप में एप्लीकेशन जेसन, that's it. अब इसके बाद करते हैं कॉल एपीआई को। So return this dot H T T P की मदद से करेंगे एंड ये पुट मेथड होने वाली है गाइस, क्योंकि हम ऑल एग्जिस्टिंग कार्ड में आइटम को ऐड कर रहे हैं, ठीक है। सो अपडेट कर रहे हैं मीन्स हमारे कार्ड को एक तरह से। सो यहाँ पर ये वाले यूआरएल दे देनी है। इसके बाद रिक्वेस्ट डेटा यहाँ से जो भी आएगा आया होगा एंड हेडर्स दे देना है। इसके बाद द पाइप का यूज़ करेंगे इसको हेड हैंडल करने के लिए, map data and returns add item to cart success यहाँ पर कंसोल कर लेंगे, कंसोल डॉट लॉग एंड यहाँ पर दे देता हूँ एडेड आइटम, ओके, एंड यहाँ पर इसको करेंगे डेटा। अब अगर कोई मुझे कैच मिला तो इसको मैं यहाँ पर हैंडल कर लूँगा, ठीक है। ये मैंने पिछले वाले में भी दिखाया था। इसके बाद यहाँ पर एक्शन को सब्सक्राइब कर लेंगे एंड एक्शन को डिस्पैच कर लेंगे। Now get card के लिए भी गाइस सेम है। पहले तो यूआरएल, इसमें एपीआई एंड कार्ट दिया हुआ मैंने, कार्ट दिया हुआ है, ठीक है। इसमें ये वाला एंड पॉइंट था, इसमें हमने एंड पॉइंट चेंज किया है ये वाला। अब हेडर तो वही रहेगा। इसके बाद ये गेट मेथड रहेगी, पिछले वाले में पुट मेथड थी, ये गेट मेथड रहेगी। This dot H T T P dot get U R L header pipe and यहाँ पर इसको भी कंसोल कर लेंगे कि कार्ट, ठीक है, एंड यहाँ पर दे दूंगा डेटा, that's it. अगर कोई एरर मिला कैच में तो वो मैं कैच कर लूँगा यहाँ पर एंड इसके बाद एक्शन को डिस्पैच कर दूंगा, that's it. And remove cart item, इसमें भी आ, मुझे कार्ड आइटम लेना है यहाँ से। इसके बाद यूआरएल, इसमें एपीआई कार्ड आइटम्स एंड यहाँ पर मुझे कार्ड आइटम आईडी देनी है, ठीक है। जिस भी कार्ड आइटम को मैं रिमूव करना चाहता हूँ उसकी आईडी एंड हेडर तो सेम रहेगा, this dot H T T P and ये डिलीट मेथड रहे, रहने वाली है गाइस, क्योंकि इसको हम डेटाबेस से भी रिमूव कर देंगे, ठीक है। एंड यहाँ पर आ जाएगी हमारी यूआरएल, हेडर, पाइप एंड यहाँ पर इसको रिटर्न कर देंगे remove cart item success. But इसको क्या करूँगा मैं, कुछ इस तरह नहीं, इस तरह नहीं दे सकता, बल्कि या इस तरह दे सकता हूँ। एंड यहाँ पर इसको मैं रिटर्न कर सकता हूँ एंड यहाँ पर कंसोल कर दूंगा रिमूव्ड का, हाँ रिमूव्ड आइटम। ओके, एंड यहाँ पर दे दूंगा डेटा। एंड अगर कोई कैच मिला मुझे, एरर मिला तो कैच कर लूँगा। इसके बाद एक्शन को यहाँ पर डिस्पैच कर दूंगा। अब अपडेट कार्ड आइटम, इसमें भी रिक्वेस्ट डेटा लूँगा मैं कार्ड आइटम को जिसको मुझे अपडेट करना है। यूआरएल या आ जाएगी हमारी यहाँ पर, इसका एंड पॉइंट है एपीआई कार्ड आइटम्स एंड यहाँ पर कार्ड आइटम की आईडी जिसको मैं अपडेट करना चाहता हूँ। एंड यहाँ पर मेरा हेडर आ जाएगा। इसके बाद ये मेथड भी पुट मेथड रहने वाले है क्योंकि यहाँ पर हम अपडेट कर रहे हैं। So this dot H T T P dot put U R L request data dot data and header. इसके बाद पाइप के थ्रू इसको हैंडल करेंगे। सो लेट्स डू दिस. यहाँ पर भी इसको मैं कंसोल कर लूँगा, ठीक है। So console dot log updated updated item and यहाँ पर डेटा एंड जो भी एरर आएगा इसको कैच कर लेंगे एंड एक्शन को डिस्पैच कर लेंगे। That's it. Okay, सो यहाँ पर वन मोर एरर है मेरे पास। ये कौन सा है? Let me do this, control Z and यहाँ पर मुझे कुछ ऐसा देना पड़ेगा एंड यहाँ पर action card dot action dot T S. Okay, ऐसे ही रहने देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर दिक्कत ये है कि I guess मैंने इसको रिटर्न नहीं किया है, ठीक है। या सो ये दिक्कत भी हो चुकी है हमारी सॉल्व, कंट्रोल एस। अब बनाते हैं रिड्यूसर इसका। So cart dot reducer dot T S. अब रिड्यूसर का कोड भी मैं यहाँ से ही ले लूँगा। So reducer control A control V. Guys product का रिड्यूसर मैंने अच्छे से समझाया, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप करके पहले से मैंने किया था एंड वो सब कुछ आपको समझाया है। इसी तरह कार्ड का रिड्यूसर भी करना है। सो, पहले तो यहाँ पर मैंने इंटरफेस इसकी ज़रूरत नहीं है, अगर हम ना देना चाहे तो, ठीक है, इसको रिमूव भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो let me do this. And यहाँ पर अब इनिशियल स्टेट, इसको भी एक्सपोर्ट भी करने की ज़रूरत नहीं है वैसे। सो, ये आ जाएगा हमारा इनिशियल स्टेट। पहले तो इनिशियल स्टेट आप डिफाइन कर लीजिए, इसमें होगी कार्ड आइटम्स, कार्ड होगा, loading, error and null. Okay, इसके बाद यहाँ पर कार्ड रिड्यूसर, इसको क्रिएट किया मैंने, इनिशियल स्टेट दे दिया। इसके बाद On cart item action dot add item to cart request, ठीक है। जब रिक्वेस्ट होगी तो कुछ नहीं करना है, स्टेट जो है वो रहना देना है। इसके बाद loading true and error null. इसके बाद यहाँ पर cart item action dot add item to cart success. अब सक्सेस होता है तब मुझे स्टेट तो वही रहने देना है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर लोडिंग में फॉल्स कर देना है। कार्ड आइटम्स में मुझे state dot cart items and action dot payload देना है। अब ये दिक्कत क्यों कर रहा है, लेट्स चेक दिस. ओके, अब ये दिक्कत ये इसलिए कर रहा है क्योंकि यहाँ पर मैंने ये दिया हुआ है ना। सो अगर मैं इसको ये दे दूंगा तो वो चल जाएगा, ठीक है। ओके, सो अब इंटरफेस गाइस यहाँ पर मैंने डिफाइंड किया है, आप देख सकते हैं ये जो आ, इसके लिए इंटरफेस दे देते हैं। सो, पहले तो इंटरफेस क्रिएट किया कार्ड सक्सेस, कार्ड आइटम्स, ये क्या रहेगा, अरे रहेगा। इसके बाद लोडिंग बुलियन रहेगा, एरर जो है वो एनी रहेगा एंड कार्ट जो है वो भी एनी रहेगा। अब ये इंटरफेस मैंने यहाँ पर दे दिया है, ठीक है, अब यहाँ पर दिक्कत नहीं होगी। ओके, सो अब जो कार्ड आइटम्स हमारे पास पहले से है, ठीक है, वो तो ऐसे ही रहेगी। इसके बाद इसमें हम क्या जोड़ देंगे कि हमने जो नई कार्ड आइटम ऐड, ऐड की है कार्ट में वो यहाँ पर जो, जोड़ देंगे, जो कि मिलेगी हमें एक्शन डॉट पेलोड से, ठीक है। एंड फेल्योर में ये रहेगा, ठीक है, इसकी कोई दिक्कत नहीं। हाँ, फेल्योर में state, loading false and error में एरर दे देंगे। इसके अलावा cart item actions dot get cart request, get cart request. Okay, so guys ये रिक्वेस्ट में ना सभी स्टेट सेम रहते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये जो आइटम रिक्वेस्ट थी इसमें भी सेम है, तो इसमें भी सेम है। तो मैं क्या कर सकता हूँ कि इसको कॉपी कर सकता हूँ एंड इसको यहाँ से रिमूव कर सकता हूँ। एंड यहाँ पर मैंने बताया था पिछले वाले में कि यहाँ पर हम मल्टीपल एक्शन एक साथ दे सकते हैं, ठीक है। सो ये मैं यहाँ पर दे दूंगा। Okay, and get cart success. अब जब हमारे पास कोई कार्ड मिलेगा तो स्टेट वही रहेगा, लोडिंग फॉल्स कर देंगे। कार्ड आइटम्स में क्या देंगे, action dot payload dot cart items, ठीक है। जब हम एपीआई फेच करेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा ये मैंने यहाँ पर क्यों दिया है, क्योंकि हमारे पास एक कार्ड आएगा, इसके अंदर कार्ड आइटम्स करके एक फील्ड होगी जिसके अंदर हमारी सारी आइटम्स होगी, वो आइटम हम यहाँ पर देने वाले हैं। अब कार्ड में एक्शन डॉट पेलोड दे देंगे, दैट्स इट.
एंड अब ये जो फेलियर है ये भी हमारे पास ऑलरेडी है, सो मैं यहाँ से कर दूंगा इसको रिमूव। एंड यहाँ पर ये जो फेलियर है, ठीक है, यहाँ पर दूसरा फेलियर भी हम दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि फेलियर में गाइस सब चीज़ें सेम होने वाली है। लोडिंग में फॉल्स हो जाएगा, एरर में एरर आ जाएगा, that's why यहाँ पर बार बार लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद रिमूव कार्ड आइटम रिक्वेस्ट, इसको भी यहाँ से मैं रिमूव कर सकता हूँ, कंट्रोल एक्स एंड इसको यहाँ से कर दूंगा रिमूव। अब यहाँ पर मैं दे सकता हूँ, ठीक है, okay. Now let's go to remove cart item success. Okay, अब रिमूव कार्ड आइटम सक्सेस में गाइस मैंने क्या किया है, सो, पहले जो स्टेट था वो तो रहने ही देना है, लोडिंग में फॉल्स कर देना। अब कार्ड आइटम्स, इसमें से हमें एक कार्ड आइटम निकालनी है। कौन सी कार्ड आइटम निकालनी है, यहाँ पर एक्शन में जो कार्ड आइटम आईडी आएगी ना वो निकालनी है। तो क्या करेंगे, state dot cart items dot filter, इस पर फिल्टर लगाएंगे। सो, इसके अंदर सारे आइटम्स आ जाएगी। अब फिल्टर लगाएंगे तो ईच आइटम को हम आइटरेट कर सकते हैं। इस आइटम की आईडी से चेक करेंगे कि इस आईडी, ठीक है, इस आइटम की आईडी से हमें यहाँ पर जो पेलोड में आईडी मिली है वो आईडी अगर सेम नहीं है तो ट्रू रिटर्न करना है, और अगर सेम है तो फॉल्स रिटर्न करना है। मीन्स इस वाले को हमें इग्नोर करना है, ठीक है। That's it for this remove cart item success. अब फेलियर में यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको कर दूंगा कंट्रोल एक्स एंड इसको रिमूव कर सकते हैं, क्योंकि फेलियर का ऑलरेडी हमारे यहाँ पास यहाँ पर है, तो यहाँ पर मैं दे सकता हूँ इसको। इसके बाद अपडेट कार्ड आइटम रिक्वेस्ट, इसको भी यहाँ से रिमूव कर दूंगा, कंट्रोल एक्स, यहाँ से जाएगा ये एंड यहाँ पर दे देंगे, ठीक है। अब अपडेट कार्ड आइटम सक्सेस, अब कोई कार्ड आइटम सक्सेस अपडेट होती है तो इसको हमें एग्जिस्टिंग कार्ड आइटम से रिप्लेस करना है, that's it. सो वो हम कैसे कर सकते हैं, तो पहले तो state loading false and card items, इसके बाद state dot cart items dot map किया है हमने, ठीक है। सो मैप में कौन सा लॉजिक लगाया है, आइटम डॉट I D, जो आ, इस आइटम की आईडी जो है वो हमारे पेलोड से जो आईडी मिली है इसके इक्वल टू है, तो हमें क्या करना है, एक्शन डॉट पेलोड, मतलब पेलोड में हमें जो आइटम मिली है वो पेलोड यहाँ पर दे देना है, अदरवाइज यहाँ पर जो आइटम में है वही रहने देना है। मीन्स जिस भी आइटम की आईडी इस action dot payload dot item से मैच करेगी वो आइटम हमारा पेलोड से रिप्लेस हो जाएगा एंड बाकी की जितने भी आइटम्स है वो वही रहेगी, ठीक है।
and that's it. And यहाँ पर cart item update cart item failure, ठीक है, स्टेट वही रहेगा, एरर में एरर एंड लोडिंग में false. That's it for this. अब इस कार्ड आइटम को भी हम यहाँ पर रजिस्टर कर देंगे। सो, यहाँ पर मैं दे दूंगा कार्ड एंड, uh, यहाँ पर दे दूंगा cart reducer, alt shift F दे देता हूँ। Okay, and, uh, now let me go to state again. अब इसके बाद Order का कंप्लीट कर लेते हैं। So what I am gonna do, I will create one folder and order. So action, sorry order dot, uh, action dot T S, ठीक है। Order के लिए सारे एक्शंस, uh, दे देते हैं। So what I am gonna do, यहाँ से सारे एक्शन को करूँगा कॉपी एंड यहाँ पर दे दूंगा कंट्रोल we. अब डिलीट Order की हमें ज़रूरत नहीं है तो इसको रिमूव करूँगा एंड, uh, ये भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, get all item, get order history success, ठीक है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। केवल दो एक्शन चाहिए गाइस इसमें हमें। वो कौन सा है? पहला तो क्रिएट Order, ठीक है, सो क्रिएट Order आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद create order success and create order failure and, uh, इसके बाद गेट Order बाय आईडी, ठीक है, वो यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद get order by ID success and get order by ID failure, then get order history, then get order history success, ये वाला। इसके बाद get order history failure. Okay, ये तीन चाहिए एक्चुअली, not दो, ये तीन चाहिए, ठीक है। Now let me create service for this, so order dot service dot T S, यहाँ पर मुझे देना पड़ेगा स्लैश Order डॉट एक्शन, ठीक है। और ये जितने भी नहीं आ रहा है इसको रिमूव कर देंगे।
एंड इसको भी रिमूव कर देंगे, ठीक है। हमारे पास रहेगा तीन, क्रिएट Order, इसके बाद get order by ID and get order history, ये तीन ही, तीन की ही हमें ज़रूरत है, ठीक है। सो ओके, अब इसको गाइज मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ इसके हाँ, आपको। तो सबसे पहले तो यहाँ पर सर्विस में API को मैंने इंपोर्ट किया, ठीक है, बेस API URL को, जो कि आएगी कॉन्फिग से। इसके अलावा यहाँ पर मैंने एक हेडर दिया है, इसकी ज़रूरत नहीं है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद कंस्ट्रक्टर सेम जो पिछले वाले में था ना वही कंस्ट्रक्टर है गाइस, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। हम्म, okay, let me give this header क्योंकि इसका हम यूज़ करें। ओके, इसके बाद प्राइवेट हेडर एंड इस हेडर की वैल्यू यहाँ पर मैंने कंस्ट्रक्टर में दी हुई है। Now create order, create order, अब क्रिएट Order में इसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैंने यूआरएल डिफाइंड की है, this dot A P I base U R L, A P I and orders, ये इसका एंड पॉइंट हो गया, this dot H T T P return. अब इस पे हमने पोस्ट रिक्वेस्ट की है, यूआरएल दिया, रिक्वेस्ट डेटा दिया, header and this dot headers, इसके ऊपर पाइप लगाई है। सो मैप, मैप से इसके बाद जो भी डेटा आएगा इसको हमने हैंडल किया है क्रिएट Order, यहाँ पर मैंने कंसोल कर लिया। इसके बाद डेटा डॉट I D, अगर data dot I D guys है इसमें तो हमें क्या करना, this dot router dot navigate checkout payment page पे इसको रिडायरेक्ट कर देना है एंड क्वेरी पैराम्स में इसका स्टेप हो जाएगा थ्री अब, ठीक है, order I D and data dot I D. So guys ये कुछ लाइक यहाँ पर चेकआउट पैरामीटर आईडी आएगी। इसके बाद यहाँ पर क्वेरी पैराम्स में मीन्स uh, ऐसे कुछ स्टेप uh, करके लाइक मैं आपको कहाँ पर बताऊँ, यहाँ पर बता सकता हूँ, ठीक है। So step equal to three करके आ जाएगा, ठीक है। सो गाइस जब हमने फ्रंट एंड बना था ना उस टाइम मैंने आपको बताया था कि इसमें एक स्टेप रहेगा तो ये वाला कंपोनेंट रेंडर होगा, सेकंड स्टेप में ये रहेगा एंड थर्ड स्टेप में ये रहेगा। सो या इसलिए इसका यूज़ हमने यहाँ पर किया है, ठीक है, वो आपको पता चल जाएगा ना। अब यहाँ पर क्रिएट Order सक्सेस, इसके बाद Order को सक्सेस कर दिया है मैंने, हाँ सॉरी क्रिएट Order सक्सेस को रिटर्न कर दिया है एक्शन को।
एंड क्रिएटेड Order में, क्रिएटेड Order में दो बार क्यों आ रहा है, सो एक बार इसको रिमूव कर देते हैं। इसके बाद अगर मुझे कोई कैच मिला तो इसको मैं यहाँ पर कैच कर लूँगा एंड एक्शन को डिस्पैच कर लूँगा। Now get order by ID, so इसमें कौन सा एंड पॉइंट रहेगा, API orders and order ID, जिस भी आईडी का डेटा हम फेच करना चाहते हैं वो Order आईडी, ठीक है, इसकी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद रिटर्न, ये वाली गाइस हमारी गेट मेथड रहने वाली है। पहली जो यहाँ पर हम Order को क्रिएट कर रहे थे इसलिए पोस्ट मेथड थी, अब ये गेट मेथड रहेगी। यूआरएल हेडर्स में this dot headers हमने जो कंस्ट्रक्टर में डिफाइन किया है। इसके बाद पाइप एंड मैप के थ्रू इसको हैंडल कर रहे हैं, ठीक है। एंड अगर कोई कैच मिला तो इसको हम कैच कर लेंगे, get order by success and get order history failure. हाँ, यहाँ पर दिक्कत है, यहाँ पर गेट Order हिस्ट्री फेलियर की जगह मुझे आईडी फेलियर देना था, ठीक है। अब इसको करता हूँ मैं इंपोर्ट एंड अगर कोई हाँ ओके, इसके बाद यहाँ पर एक्शन को मैं डिस्पैच कर दूंगा, ठीक है। सो ये काम भी हो चुका खत्म। गेट Order हिस्ट्री, अब इसका एंड पॉइंट कुछ API orders and user, ठीक है। गाइस यहाँ पर मैंने कोई आइडेंटिफायर वगैरह नहीं दिया है क्योंकि यहाँ पर जो टोकन होगा ना, उस टोकन मतलब ब्रेक यूजर, जिस भी यूजर ने लॉगिन कर रखा है उस टोकन से वो यूजर निकालेगा एंड उसी यूजर की हिस्ट्री वो रिटर्न कर देगा। वो सारा कुछ बैकएंड में हो रहा है गाइस। बैकएंड में आ, मैंने एक्सप्लेन किया था जब हमने गेट Order हिस्ट्री की एपीआई बनाई थी, ठीक है। सो या ये हमारी यूआरएल हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर ये मैंने डिस्पैच यहाँ पर क्यों किया है, आ, इसकी ज़रूरत नहीं है तो मैं इसको रिमूव कर दूंगा डिस्पैच करने की। अब यहाँ पर this dot H T T P and ये गेट मेथड रहने वाली है। यहाँ पर आ जाएगी हमारी U R L headers, this dot headers. ये टाइप गाइज आप देना चाहे तो दे सकते हैं, अदरवाइज इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी वैसा, ठीक है। नाउ इसके बाद मैप के थ्रू इसको हैंडल कर रहे हैं order history and get order history success, ठीक है। इसमें Order दे दिया, डेटा दे दिया, और अगर मुझे कोई कैच मिलेगा तो मैं इसको कैच कर लूँगा यहाँ पर गेट Order हिस्ट्री फेलियर के थ्रू। एंड इसके बाद एक्शन को कर दूंगा मैं डिस्पैच। एंड अब ये जो बाकी की एक्शन है इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है, सो मैं इसको रिमूव करता हूँ। डिलीट Order करने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये सब एडमिन के लिए है, जब हम एडमिन पैनल बनाएंगे ना तो वो सारे भी हम इम्प्लीमेंट करेंगे guys. Okay, once again guys, पहला हमारा था क्रिएट Order, सेकंड था गेट Order बाय आईडी, देख सकते हैं आप। इसके बाद गेट Order हिस्ट्री, ठीक है, वो भी यहाँ पर देख सकते हैं। And that's it. Now let's create a reducer for this. So order dot reducer dot T S, And I will copy reducer from here, control V, and इसमें भी यहाँ पर मुझे देना पड़ेगा Order डॉट एक्शन। गाइस यहाँ पर मैं ना कुछ अलग तरह से इंपोर्ट कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं मैंने import star as a order actions, मतलब Order एक्शंस में मतलब जितनी भी मेथड है वो सारी मैंने यहाँ पर इंपोर्ट किया। अब Order एक्शन डॉट करके मैं जो भी एक्चुअल मेथड का नाम है, एक्शन का नाम है, वो मैं एक्सेस कर सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। इसलिए मैंने ये ऐसा कुछ किया है यहाँ पर। एंड, uh, यहाँ पर आप, uh, इंटरफेस देख सकते हैं, डिफाइन किया है मैंने Order स्टेट का। सो लोडिंग बुलियन रहेगा, एरर स्ट्रिंग या नल रहेगा, Order एनी या नल रहेगा, एंड Orders अरे रहेगा, ठीक है। और वो Order स्टेट मैंने यहाँ पर दे दिया। इसके बाद order reducer, create order reducer, initial state आ जाएगा, एंड क्रिएट Order रिक्वेस्ट, ठीक है, पिछले वाले में मैंने आपको बताया था। इसके बाद क्रिएट Order सक्सेस, इसमें आ, क्या किया है, केवल Order जो है वो अपडेट किया है। अगर Order सक्सेस होता है तो Order में हम Order दे देंगे, ठीक है। And order actions dot create order failure. Actually guys ये जो क्रिएट Order का है ना, या, या आएगा राइट। इसके बाद क्रिएट Order फेलियर, ठीक है, इसमें कुछ नहीं है, state loading false, and error में जो यहाँ पर एरर आएगा वो एरर हम दे देंगे, ठीक है। एंड इस Order में यहाँ पर जो Order होगा गाइस, इसको ना आप इस तरह भी दे सकते हैं, ठीक है, Order. अब ये पहला वाला Order कौन सा है जो हमने स्टेट में डिफाइन किया है, एंड ये दूसरा वाला जो पेलोड में आया है, ठीक है, ये वाला जो पेलोड में आया है। एंड अगर दोनों की सेम की एंड वैल्यू दोनों सेम होती है तो आप कुछ इस तरह भी जावास्क्रिप्ट में दे सकते हैं, ठीक है। अगर आप जावा पीपल होगे तो थोड़ा वियर्ड लगेगा, बट या जावास्क्रिप्ट पीपल को ये पता होगा कि हम इस तरह भी दे सकते हैं। इसके बाद ये है get order by ID request. अब मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर हम मल्टीपल एक्शंस दे सकते हैं रिक्वेस्ट में। सो यहाँ पर मेरे पास रिक्वेस्ट है तो मैं यहाँ पर दे दूँगा कंट्रोल we, ठीक है। And success, get order by ID success. अब इसमें भी यहाँ पर Order में मैंने ये वाला Order दे दिया है, that's it. इसके बाद अगर फेलियर आता है तो फेलियर के लिए भी हमारे पास ऑलरेडी है, सो इससे रिमूव कर दूंगा मैं इसको एंड यहाँ पर फेलियर को दे दूंगा, ठीक है।
Okay, get, uh, order history request, अब इसको भी यहाँ से करूँगा कॉपी एंड इसको कर दूंगा रिमूव, एंड यहाँ पर जो हमारी हिस्ट्री है यहाँ पर दे सकते हैं हम, ठीक है, ऑल्ट साइड ऑल्ट शिफ्ट एफ भी दे सकते हैं। All right, so get order by ID success हमने ले लिया, गेट ऑर्डर हिस्ट्री सक्सेस। अब ये देखिए गाइस यहाँ पर इसमें क्या किया है, स्टेट वही रहेगा, लोडिंग फॉल्स किया है, एंड Orders में मैंने ये वाले Orders दे दिए हैं, ठीक है, जितने भी यूज़र के Orders होंगे वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे। इसके बाद गेट ऑर्डर हिस्ट्री फेलियर, अब फेलियर को भी मैं यहाँ से कट करूँगा एंड कर दूँगा रिमूव इसको, फेलियर का यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। ओके, अब इसके बाद जितने भी मेथड्स है इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है तो मैं रिमूव कर दूंगा यहाँ से। Alright guys, once again let me walk you through. So पहले तो रिक्वेस्ट, जब रिक्वेस्ट करते हैं तो हमें केवल लोडिंग ट्रू करना है, बाकी जो है वही रहने देना है, एरर नल कर देना है एंड या स्टेट में जो है वो रहने देना। इसके बाद क्रिएट ऑर्डर सक्सेस, तो जो भी पेलोड आएगा इसे हम स्टेट का ऑर्डर चेंज कर देंगे। इसके बाद अगर फेलियर होता है तो एरर दे देना है, बाकी लोडिंग फॉल्स कर देंगे एंड स्टेट वही रहने देंगे। जो भी एरर आएगा वो एरर हम यहाँ पर दे देंगे। इसके बाद get order by ID success, तो जो भी ऑर्डर आएगा वो ऑर्डर से हम स्टेट का ऑर्डर चेंज कर देंगे, ठीक है। अब गेट ऑर्डर हिस्ट्री, अब इसमें अरे ऑफ ऑर्डर आएगा, सो या Orders में वो सारे पे, Orders दे देंगे जो भी हमें यहाँ से एज अ पेलोड मिलेगा, and that's it. Okay, so that's it for this, and now let's, uh, register this order with our app module. So order reducer, okay, इसको भी हमने कर दिया, uh, रजिस्टर। अब गाइज आती है एक्चुअल बारी। अब क्या करेंगे कि, आ, इन सभी एक्शंस को, I mean जो हमने सर्विस लिखी थी, इनको डिस्पैच वगैरह हम कर सकते हैं, ठीक है। ओके, सो अब, अ, सारे एक्शंस, सर्विसेज एंड रिड्यूसर जो है वो सारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब, अ, करते हैं इसको कॉल, ठीक है, सर्विसेज को कॉल करेंगे, अ, प्रोडक्ट को फेच करने के लिए। सो पहले मैं जाऊंगा यहाँ पर, एंड गाइस जो हमारा फ्रंट एंड है वो लोकल होस्ट फोर टू थाउजेंड पे चल रहा है, ठीक है। अगर आपका नहीं चल रहा है तो आप चला लीजिए। एंड सेकंड थिंग कि आपका जो बैक एंड है वो भी स्टार्ट कर लीजिए। मैंने भी अपना बैक एंड स्टार्ट कर लिया है। अगर मैं अपना बैक एंड यहाँ पर आपको रन करके दिखाऊँ तो आप देख सकते हैं welcome to e commerce system, ठीक है, आ चुका है। आप अपना बैक एंड भी स्टार्ट कर लीजिए एंड अपना फ्रंट एंड भी स्टार्ट कर लीजिए। अब गाइस जैसे यहाँ पर मैं मेन पे क्लिक करता हूँ ना तो कुछ आ नहीं रहा है, ठीक है, नेविगेट नहीं हो रहा है, लेकिन वो नेविगेट होना चाहिए इस राउट पे, मेन क्लोथिंग कुर्तास कुछ ऐसे करके इस राउट पे नेविगेट होना चाहिए। सो ये नहीं हो रहा है। सो इसके लिए what I am gonna do, nav bar में सबसे पहले तो मैं चाहूँगा, सो नाव बार कंपोनेंट एंड इसके अंदर नाव कंटेंट हमने बनाया था, ये वाला, uh, ये वाला, ठीक है। यहाँ पर मैं एक हैंडलर बनाऊंगा, so handle navigate, navigate and यहाँ पर मैं एक पाथ रिसीव करूँगा, इसको टाइप दे दूंगा any, and here this dot router. Actually guys आप अगर आपने कंस्ट्रक्टर डिफाइन नहीं किया है, ठीक है, आपने कंस्ट्रक्टर नहीं है तो कंस्ट्रक्टर डिफाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर प्राइवेट राउटर एंड राउटर दे देना। इसके बाद this dot router dot navigate, ठीक है, इस राउटर का हम यूज़ कर रहे हैं। फिर से मैं बता रहा हूँ, कंस्ट्रक्टर अगर आप डिफाइन नहीं किया है तो डिफाइंड कर लीजिए। एंड इसके बाद यहाँ पर मुझे दे देना है पाथ, एंड that's it. Okay, अब मुझे क्या करना है, नाव बार, नाव कंपोनेंट के जो, हाँ यहाँ पर जाऊँगा एंड इससे पहले मैं इसका जो नेविगेशन फाइल है हमारी वो आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर कुछ इस तरह से हमारी नेविगेशन फाइल है, ठीक है। सो यहाँ पर मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर नाव कंटेंट, अच्छा H T M L file, okay. यहाँ पर आ, यहाँ पर वो हैंडल हम कहाँ पर लगाएंगे, ये जो बटन है ना सेक्शन डॉट नेम करके, इस बटन पे हम हैंडल लगाएंगे। So click handle navigate and यहाँ पर मुझे वो पाथ देना है, ठीक है। सो सबसे पहले तो मुझे ऐसे स्लैश देना, फॉरवर्ड स्लैश देना पड़ेगा। इसके बाद सेक्शन का नेम देना है, तो सिलेक्टेड सेक्शन में यहाँ पर दे दूंगा सिलेक्टेड सेक्शन एंड इसके बाद What I have to give, clothing वगैरह क्या है। सो मैं आइटम डॉट आई डी दूंगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। अ, सबसे पहले तो सेक्शन का नेम आ जाएगा, ठीक है। तो सेक्शन में ये वाला नेम आएगा, सेलेक्टेड सेक्शन में वो आ रहा है जब हम इनपुट ले रहे हैं ना, वो वाला, ठीक है। वो जब हम फ्रंट एंड बनाया था तब मैंने एक्सप्लेन किया था, अभी मैं इतना डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करूँगा। इसके बाद सेक्शन की आईडी मुझे देनी है, तो सेक्शन की आईडी यहाँ पर आइटम डॉट आईडी आएगी जिसमें क्लोथिंग रहेगा। सो आइटम डॉट आईडी दे दी। आ, इसके बाद अब मुझे देनी है थर्ड लेवल कैटेगरी, आ, जो कि है मेन कुर्तास वगैरह। सो इसमें आएगा मेरे पास सेक्शन डॉट आईडी, ठीक है। सेक्शन डॉट आईडी क्यों? क्योंकि ये वाली आईडी आएगी अब, ठीक है। ये पूरा सेक्शन में आएगा and section dot ID top वगैरह सब कुछ आ जाएगा इसमें। Now let's see it's working और नॉट। और इसने मुझे यहाँ पर कुछ एरर वगैरह दिया है, what it's telling, ये क्या बोला है कि हैंडल नेविगेट टेम्पलेट। अच्छा, एरर कुछ सही से समझ नहीं आ रहा है, मिसिंग एक्सपेक्टेड, ओके, हम्म, हम्म, हम्म। दिक्कत यहाँ पर है। हम्म, अरे ये मैंने क्या ओपन कर दिया, हाँ दिक्कत है यहाँ पर, यहाँ पर प्लस आएगा, ठीक है। Okay, now I guess it will work, या now it's working. तो जैसे अब मैं मेन कुर्तास पे क्लिक करता हूँ तो मेन कुर्तास आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद शर्ट पे क्लिक करता हूँ तो शर्ट आ रहा है, ठीक है। एंड पैंट्स पे क्लिक करता हूँ तो मेन जीन्स वगैरह आ रहा है। वुमेन्स में भी अगर टॉप पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर वुमेन क्लोथिंग आ गया, ठीक है। सब कुछ चेंज हो गया है गाइस। ओके, अब क्या करेंगे यहाँ पर हम वो जो प्रोडक्ट की हमारी एपीआई है ना, मीन सर्विस जो हमने बनाई थी वो वाली कॉल करेंगे। सो अब मैं इन सबको करूँगा क्लोज, इसकी ज़रूरत नहीं है। कंट्रोल पी करके प्रोडक्ट कंपोनेंट, प्रोडक्ट कंपोनेंट को ओपन करूँगा एंड यहाँ पर एन जी ऑन it, जो एन जी ऑन it है ना, यहीं पर तीस डॉट फील्ड डेटा वगैरह, हाँ यहाँ पर वो कॉल करेंगे। So let's do this. So guys first thing first के जब यहाँ पर मैं किसी राउट पे जा रहा हूँ ना तो राउट सब चेंज हो रहा है, ठीक है। सो अगर मैं किसी भी राउट पे जाऊँगा तो ये मुझे फिर से फेच करना पड़ेगा, ठीक है, डिफरेंट राउट दे के। सो वो चीज़ें मुझे यहाँ पर देनी है, इसलिए मुझे क्या करना पड़ेगा कि इसका जो एक्टिवेटेड राउट है इसको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। So let's do this, this dot activated route dot params map dot subscribe. Okay, अब इसको मैंने सब्सक्राइब कर लिया एंड यहाँ पर मुझे सारे पराम्स इसके मिल जाएंगे।
ओके एंड या नाउ यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ कि uh, जो भी मैं कॉल करूँगा, मतलब uh, जो भी अपनी सर्विसेज है वो मैं कॉल करूँगा तो वो जब uh, इसका पैराम्स चेंज होगा तो बार बार वो कॉल होगी। Let me show you that. मैं कंसोल करके एक बार आपको दिखाता हूँ यहाँ पर पराम्स एंड यहाँ पर पराम्स दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। सो लेट्स do this. यहाँ पर मैं कंसोल करूँगा एंड uh, जैसे मैं मेन कुर्तास पे क्लिक करता हूँ, अभी शर्ट पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो आप देख सकते हैं मेरे पास पराम्स आ चुका है। ओके एंड पेंट्स पे करूँगा तो फिर से वो आ जाएगा, ठीक है। तो आप समझ गए कि जब भी अब मैं चेंज करूँगा तो आ, ये फंक्शन कॉल हो रहा है, ये मेथड कह लीजिए, जो भी कह लीजिए। अब इसके अंदर मैं अपना जो आ, सर्विस है वो यहाँ पर कॉल कर सकता हूँ, लेकिन इससे पहले मुझे कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। Where request data equal to, so जितने भी पैरामीटर्स है वो सारे पैरामीटर्स मुझे यहाँ पर निकालना है। सो कैटेगरी यहाँ पर पराम्स डॉट गेट एंड यहाँ पर मैं लेवल थ्री, ठीक है, इसमें मेन कुर्ता आ जाएगा लेवल थ्री में। इसके बाद कलर्स, कलर्स मैं फ़िलहाल के लिए एम्प्टी देता हूँ क्योंकि ये फर्स्ट टाइम है। साइजेस में भी मैं एम्प्टी दे दूंगा, ये भी फर्स्ट टाइम है। इसके बाद मीन प्राइस, मीन प्राइस भी मैं ज़ीरो दे दूंगा, फर्स्ट टाइम है। मैक्स प्राइस, मैक्स प्राइस मैं दे देता हूँ, इतनी दे देता हूँ, ठीक है, अभी के लिए। मिन डिस्काउंट, इन सभी को गाइस हम चेंज करेंगे बाद में, don't worry. इसके बाद पेज नंबर ज़ीरो दूंगा। गाइस अगर आप मन वाले हैं ना तो यहाँ पर पेज नंबर में वन देना है, ठीक है, वो मत भूलिएगा। यहाँ पर मैंने ज़ीरो दिया है ना, इसकी जगह आपको वन देना पड़ेगा, तभी ये वर्क करेगा। पेज साइज में मैं टेन दे दूंगा, स्टॉक में मैं नल दे दूंगा। गाइस वंस अगेन मैं बता रहा हूँ कि अगर आप मन वाले हैं तो पेज नंबर में ज़ीरो मत दीजिएगा, यहाँ पर वन दीजिएगा, ठीक है, तभी ये वर्क करेगा, अदरवाइज वर्क नहीं करेगा। ओके, अब कंस्ट्रक्टर में गाइस मुझे डिफाइंड करना पड़ेगा अपनी सर्विसेज। सो यहाँ पर Private product service, product service and यहाँ पर मैं दे दूंगा प्रोडक्ट सर्विस जो हमने बनाई थी यहाँ पर, ये वाली, ठीक है। इसको इंपोर्ट कर लूँगा मैं एंड ऑल शिफ्ट एफ कर देता हूँ। और अब यहाँ पर मैं इसको कॉल कर सकता हूँ like this dot product service dot, इसके अंदर हमें दो मेथड मिल जाएगी, find category, find product by category and find product by ID. So category वाले को यहाँ पर मैं कॉल कर लूँगा एंड यहाँ पर मैं दे दूँगा data. Okay, that's it. Now let's check, हमारे पास डेटा आ जाए, आ गया होगा। सो मेन कुर्तास पे क्लिक करता हूँ, चलता हूँ यहाँ पर, कुछ कंसोल हुआ या नहीं हुआ। प्रोडक्ट डेटा आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास प्रोडक्ट डेटा आ चुका है एंड पेजेबल, अच्छा कंटेंट एम्प्टी आया है क्योंकि इसमें एक भी डेटा इसको नहीं मिला है। सो नो वरीज, प्रोडक्ट इसको नहीं मिला है। So what I am gonna do, Postman open करूँगा, इसमें कुछ डेटा अपडे डेटा ऐड करूँगा पोस्टमैन से, ठीक है। एंड ओके गाइस, सो अब क्या करते हैं कि डेटा ऐड कर देते हैं पोस्टमैन की हेल्प से। सो मैं ई कॉमर्स एपीआई को यहाँ से ओपन करूँगा, साइन अप में नहीं बल्कि पहले तो मैं साइन इन कर लूँगा किसी यूज़र को, ठीक है। सो बॉडी में I guess यहाँ पर कुछ नहीं है, let me go to sign up. यहाँ पर बॉडी में ये वाला है ना, कॉपी, साइन इन में जाऊँगा, ऑथोराइजेशन में नन दे दूँगा, नो ऑथ, ठीक है, इसकी ज़रूरत नहीं है। बॉडी में यहाँ से रो सिलेक्ट करूँगा, जेसन यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा एंड ईमेल एंड पासवर्ड दो चीज़ें मुझे देनी है यहाँ पर, ठीक है। सो ईमेल में मैं राम दे दूँगा, राम कपूर, ओके। अब पोस्ट मेथड होने वाली है ये वाली, so let's do this. Sign in नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा ऑथ साइन इन, ओके। आप देख सकते हैं हमारे पास टोकन आ चुका है। अब इस टोकन को मैं क्या करूँगा, एनवायरनमेंट में, ग्लोबल एनवायरनमेंट में सेट कर दूंगा यहाँ पर, कंट्रोल ए कंट्रोल we, इसको कर लूँगा सेव, जाऊँगा यहाँ पर एंड अब मेरे पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स को ऐड करने के लिए एक मेथड थी क्रिएट प्रोडक्ट, कहाँ पर है, हाँ क्रिएट पेमेंट लिंक, क्रिएट ऑर्डर, यहाँ पर क्रिएट प्रोडक्ट्स, ठीक है। इसमें गाइस क्या करना है, ये वाला आपको एंड पॉइंट देना है API admin products and creates. अब यहाँ पर अरे ऑफ प्रोडक्ट्स देना है आपको, ठीक है। सो मैंने अरे ऑफ प्रोडक्ट्स दिया है एंड इसकी थर्ड लेवल कैटेगरी आप देख सकते हैं मेन्स कुर्तास है, तो सारे प्रोडक्ट हमें मेन कुर्तास में मिलेंगे। Now let me hit this API and check what I will get.
सो इनवैलिड टोकन बता रहा है, ठीक है। सो मैं क्या करूँगा कि अभी मैंने जो टोकन दिया था वो टोकन मैं यहाँ पर दे दूँगा J W T, okay. And, uh, अब करते हैं इसको run, and it will take some time guys, क्योंकि बहुत सारा डेटा है। एंड आप देख सकते हैं product created, uh, successfully. Okay, so product हमारे पास आ चुके हैं सारे प्रोडक्ट्स। एंड, uh, अब अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पर अब कंटेंट एम्प्टी नहीं आना चाहिए, ठीक है। So let me do this and या अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास कंटेंट में, आ, अरे आ चुका है प्रोडक्ट का, ठीक है। एंड, uh, now what I can do, let me go to here, page number में मैं यहाँ पर अभी के लिए वन दे देता हूँ, ठीक है। ओके, फिर भी डेटा तो आएगा ही। यहाँ पर मेरे पास, uh, फोर पेजेस है टोटल, टोटल एलिमेंट फोर्टी है, आप देख सकते हैं, ठीक है। सो ये सारे प्रोडक्ट को अब यहाँ पर रेंडर कर देते हैं, ठीक है। So let's do this. So यहाँ पर filter data main pants, main pants, so main pants, okay no worry. हाँ, यहाँ पर मैं प्रोडक्ट्स दे देता हूँ, ठीक है। इसको कमेंट आउट कर दूंगा। एंड अब गाइस इसको एक्सेस करें, कैसे करें, ठीक है। सो इसको एक्सेस करने के लिए हमें स्टोर की ज़रूरत पड़ेगी। सो यहाँ पर मैंने, अ, स्टोर नहीं दिया हुआ है, let me give it, uh, here store, private store and, uh, store, N G R X store से आएगा ये प्राइवेट, ओके ऑलराइट। अब, uh, let's, uh, access this, control Z, यहाँ से, uh, this dot, uh, store, इसके ऊपर गाइज मैं पाइप लगाऊंगा, ओके, एंड, uh, सिलेक्ट करूंगा इसमें, not self, select, here I need to give store, and यहाँ पर ऐप स्टेट दे दूंगा, ठीक है। ऐप स्टेट हमने बनाया था गाइस पिछले वीडियो में, आपको याद होगा। And store dot product return करूंगा मैं यहाँ से, इसके बाद इसको रिटर्न कर दूंगा, हाँ सॉरी यहाँ से सब्सक्राइब करूंगा इसको। एंड, uh, यहाँ पर जो प्रोडक्ट आएगा उस प्रोडक्ट का यूज़ करेंगे यहाँ पर, okay. This dot, uh, products equal to product dot products, ठीक है। इसके अंदर, uh, प्रोडक्ट्स है एंड प्रोडक्ट्स के अंदर कंटेंट अभी मैंने आपको दिखाया है, ठीक है, जस्ट अभी मैंने आपको दिखाया था वही कंटेंट, कंटेंट, And I guess select को मैंने इंपोर्ट नहीं किया। अच्छा क्या दिक्कत है अभी? Argument source observable this dot store dot pipe, इसके बाद select store app store dot product dot subscribe, argument of type is not assignable to parameter of type. Mm. अच्छा, लेट्स चेक कि ये कहाँ से इंपोर्ट हुआ। Select N G R X store से, सही है, N G R X store से ही होना चाहिए। एंड पाइप ऑल्ट सेट, इसको मुझे ऑब्जर्वेबल बनाना पड़ेगा क्या? बट I don't think कि इसके हमें ज़रूरत पड़ेगी। प्रोडक्ट्स में मैंने एनी दिया हुआ है। Let me comment out this and this dot store dot pipe, ठीक है, सिलेक्ट स्टोर को स्टोर, ओके, सिलेक्ट स्टोर में store dot product, okay. So यहाँ पर ऐप स्टेट नहीं है। ऐप स्टेट गाइस एक्चुअली मैं ना कंस्ट्रक्टर में दे देता हूँ। So where is our constructor, यहाँ पर ऐप स्टेट दे देता हूँ, ठीक है। हम्म, इसको मैं मिनिमाइज करता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है। अब ये जो सब्सक्राइब वाला था ना, इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पर कर दूँगा पेस्ट एंड इसको निकालूंगा। ऑलराइट, ऑल शिफ्ट एफ कर लेता हूँ। ओके, इस बार मुझे कोई एरर नहीं मिला है। And, uh, now what I am gonna do, यहाँ से गाइस मैं कंसोल करके दिखा भी सकता हूँ, लाइक कंसोल डॉट लॉग, ठीक है। So store, store data, store data करके मैं यहाँ पर बताता हूँ आपको, ठीक है। हाँ, इसको करूँगा copy, control V, and now let me show you here. So what, uh, main pants, अच्छा मेन पेंट्स, ओके, दिक्कत हो ये हो रही है कि मेन पेंट्स, ठीक है। हाँ, मेन पेंट्स को यहाँ पर रहने देते हैं थोड़ी देर के लिए, मेन पेंट्स, Copy, control V and any दे देता हूँ, ठीक है। Alright, now let's check. So अगर मैं इंस्पेक्ट यहाँ पर ओपन करता हूँ एंड, uh, जो हमारा स्टोर है यहाँ पर देख सकते हैं, स्टोर डेटा में मेरे पास टेन प्रोडक्ट डेटा आ चुका है। अब इस टेन प्रोडक्ट डेटा को मैं मेन पेंट्स जो है ना इससे रिप्लेस कर दूंगा। So what I am gonna do, hmm, यहाँ पर fill the data, not this, it's a form, and यहाँ पर प्रोडक्ट्स हैं हमारे सारे, ठीक है, N G four main paints. अब मेन पेंट्स की जगह यहाँ पर मैं दे दूंगा products. Right, let's check now and that's it guys. यहाँ पर देख सकते हैं आप हमारे सारे प्रोडक्ट्स यहाँ पर आ चुके हैं, बढ़िया। अच्छा ये प्रोडक्ट्स यहाँ पर क्या कर रहा है, let me remove this. Okay, बढ़िया लग रहा है अब, ठीक है। अब गाइस इसमें जैसे मैं वाइट वगैरह पे क्लिक करूँगा ना तो अभी ये चेंजेस नहीं होंगे, ठीक है। सो, क्योंकि इस पे हमने फिल्टर के लिए कुछ लगाया नहीं है। So let's do this as well. यहाँ पर आऊँगा मैं प्रोडक्ट की टी एस फाइल में एंड यहाँ पर जो हम फर्स्ट टाइम इसको वो कर रहे थे ना, कलेक्ट कर रहे थे, ठीक है। इसके बाद अगर कोई राउट चेंज होता है इसका, ठीक है, कलर वगैरह चेंज होता है, तब भी हम इसको फिर से कॉल करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए मुझे सब्सक्राइब करना पड़ेगा इसका क्वेरी पैराम्स को, क्योंकि यहाँ पर गाइस इसका क्वेरी पैराम्स से तो चेंज हो रहा है जब मैं ये कर रहा हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं ब्लू ग्रीन वगैरह यहाँ पर आ रहा है, मीन्स इसका क्वेरी पैराम्स जो है वही तो चेंज हो रहा है। सो, इसलिए मुझे इसको भी सब्सक्राइब करना पड़ेगा अब। So this dot route, actually route मेरे पास नहीं है, सो यहाँ पर मुझे राउट भी डिफाइन करना पड़ेगा। सो प्राइवेट, एक्चुअली राउट में कौन सा राउट आएगा, I guess router तो नहीं आएगा, अगर राउटर आएगा तो राउटर तो हमारे पास हो, हाँ I guess activated राउट आएगा इसमें, या सो एक्टिवेटेड राउट मेरे पास ऑलरेडी है। Okay, so let's do this. इसको अब, uh, फिर से मैं वो नहीं करता हूँ, एक्टिवेटेड राउट ऑलरेडी मेरे पास है तो this dot, uh, activated route, activated route dot query params dot subscribe, ठीक है, इसको सब्सक्राइब कर लेंगे। अब इसके अंदर यहाँ पर मेरे पास सारे पैराम्स आ जाएंगे, पैराम्स।
एंड यहाँ पर const colour equal to params, यहाँ पर मैं दे दूंगा कलर। सेम साइज के लिए const size equal to params size, ठीक है, const, uh, okay, what I'm gonna do, let me copy this thing, copy, and, uh, actually यहाँ पर ये कंट्रोल सेट करने दो मुझे, ये नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा। Now let me copy this, ठीक है। अब, uh, साइज के बाद, uh, साइज के बाद, uh, प्राइस ले लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर दे देंगे प्राइस। इसके बाद, uh, डिस्काउंट दे देंगे यहाँ पर डिस्काउंट, एंड यहाँ पर भी डिस्काउंट दे दूंगा मैं, डिस्काउंट। इसके बाद स्टॉक, स्टॉक, सो यहाँ पर भी मैं स्टॉक दे दूंगा। देन सॉर्ट, ठीक है, सॉर्टिंग फीचर के लिए सॉर्ट, एंड यहाँ पर सॉर्ट, फिर minimum price and maximum price and page number, पहले पेज नंबर ले लेते हैं, पेज नंबर, एंड यहाँ पर मैं दे दूंगा page number, sorry page number, ठीक है। And, uh, const min price equal to price dot split करेंगे, ठीक है, इसको, एंड, uh, यहाँ से कुछ ऐसा, एंड इसका जो जीरोथ आर्ग्यूमेंट पे जो एलिमेंट है वो मुझे चाहिए, एंड, uh, मैक्स प्राइस में प्राइस डॉट स्प्लिट्स। गाइस अगर आपको समझ में नहीं आया तो डोंट वरी, एक मिनट रुक जाए, मैं आपको बताता हूँ क्या कहना चाहता हूँ मैं यहाँ पर। सो, जैसे मैं यहाँ पर वाइट पे क्लिक करता हूँ ना, सॉरी प्राइस पे, यहाँ पर है प्राइस, यहाँ पर तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास प्राइस कुछ इस तरह आ रही है। सो, इसको मैंने स्प्लिट किया इस डैश से, एंड, uh, जीरोथ इंडेक्स पे इसके बाद ये रहेगा एंड वन इंडेक्स पे ये रहेगा, तो इन दोनों को मैंने एक्सेस किया and nothing else, that's it only. Okay alright, now guys यहाँ पर जब भी ये पैरामीटर्स चेंज हो गए ना, तब मुझे, आ, फिर से हमारी जो सर्विस है इसको कॉल करना है। तो इसके लिए मुझे, आ, रेक डेटा की यहाँ पर फिर से ज़रूरत पड़ेगी। So let me copy this and, uh, what I am gonna do, I will paste it over here maybe.
यस, अब इस बार यहाँ पर मैं लेवल थ्री ना दे के दिस डॉट लेवल थ्री दूंगा, दिस डॉट लेवल थ्री दूंगा, लेकिन मेरे पास यहाँ पर लेवल थ्री है नहीं, so let me define it level three. Okay, and, uh, इसको मैं क्या करूँ कि यहाँ पर पराम्स में यहाँ पर this dot, uh, level three equal to ये वाली चीज़ मैं दे दूंगा कॉपी करके यहाँ पर, दैट्स इट। ओके, अब यहाँ पर मेरे पास, uh, लेवल थ्री भी आ चुका है। इसके बाद कलर्स में मेरे पास, uh, कलर है तो वही दे दूंगा, साइजेस में मेरे पास साइज है तो वही दे दूंगा। इसके बाद मिनिमम प्राइस भी मेरे पास है, ठीक है, सो अब मिनिमम प्राइस दे दूंगा। इसके बाद मैक्सिमम प्राइस दे दूंगा यहाँ पर जो है। हाँ, then minimum discount, so minimum discount में मैं यहाँ पर केवल डिस्काउंट दूंगा, ठीक है। So let's do this discount, अगर डिस्काउंट है तो डिस्काउंट देना है, एल्स जीरो देना है, दैट्स इट। पेज नंबर में यहाँ पर वन की बजाय पेज नंबर अगर है तो पेज नंबर दे दो, अदरवाइज, पेज नंबर अगर पेज नंबर है तो पेज नंबर दो, एल्स क्या दो, वन दे दो, ठीक है। पेज साइजेस में टेन दूंगा एंड, uh, स्टॉक में नल दे दूंगा, ठीक है। और बाय डिफ़ॉल्ट गाइस आप जीरो भी दे सकते हैं, ठीक है। जीरो देंगे तो फर्स्ट पेज का आएगा एंड फर्स्ट देंगे तो सेकंड पेज का आएगा। ये थोड़ा सा इसमें अनवांटेड है, तो पेज नंबर गाइस ध्यान से देना, क्योंकि अगर आप स्प्रिंग बूट वाले हो, जावा वाले हो, ठीक है, तब तो आपको ज़ीरो ही देना चाहिए, तब जाके ये फर्स्ट पेज का डेटा दिखाएगा। लेकिन अगर वन दोगे तो वो सेकंड पेज का डेटा दिखाएगा। लेकिन अगर आप वन वाले हो तो ज़ीरो मत देना, अदरवाइज ये एरर थ्रो करेगा, तब तो आपको वन ही देना पड़ेगा, ठीक है। सो मैं यहाँ पर, अ, चलो ज़ीरो रखता हूँ, ओके। एंड, uh, इसके बाद यहाँ पर मैं फिर से this dot, uh, product service dot, uh, get product by category दे सकता हूँ एंड यहाँ पर मैं रेक डेटा दे सकता हूँ। ओके, नाउ हमारे सारे फिल्टर्स वर्क करने चाहिए। आ, क्या दिक्कत आ गई भाई, यहाँ पर मैं वन देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है। अगर मैं ये देता हूँ तो क्या आता है? Let's check our error. Store data is undefined. अच्छा, स्टोर डेटा अनडिफाइंड क्यों आ रहा है? Okay, let me go to here. यहाँ पर मैं प्रोडक्ट में प्रोडक्ट्स कुछ ऐसे लगाऊंगा एंड यहाँ पर भी ऐसे दे दूंगा। अभी भी अनडिफाइंड आ रहा है। सो प्रोडक्ट डेटा, अच्छा यहाँ पर कौन सा एरर है? हम्म, अच्छा इंटीजर की ज़रूरत थी और इसको मैंने दिया है वो वाला। ठीक है, let's do, let's fix this. Colour जो गाइस हमने दिया है ना, वो मुझे किस तरह देना है कि अगर कलर है, ठीक है, तो कलर डॉट जॉइन करके देना है इस तरह, एल्स मुझे ये देना है। ओके, एंड मिनिमम प्राइस में यहाँ पर अगर मिनिमम प्राइस है तब तो ठीक, मिनिमम प्राइस है तो मिनिमम प्राइस देनी है, एल्स मुझे ज़ीरो देना है। एंड मैक्सिमम प्राइस में भी मैं कुछ ऐसे ही करूँगा कि अगर मैक्स प्राइस है तो मैक्स प्राइस दूंगा, एल्स मैं यहाँ पर ये डमी वैल्यू दे दूंगा, ठीक है, अगर नहीं है तो। Okay, I guess now it should be work. अभी भी कुछ दिक्कत तो आ ही रही है।
So what I'm gonna do guys, uh, let me go to here, copy this and इसको करते हैं कमेंट आउट, यहाँ पर इसको करते हैं पेस्ट। अच्छा, category this dot level three, level three ये नहीं है, एन जी ऑन it में this dot level three equal to get params आ जाएगा। और अगर ये इसमें नहीं गया तो तब भी मुझे लेवल थ्री तो डिफाइन करना ही पड़ेगा guys. So what I am gonna do, अरे लेवल थ्री का मैं क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा है। लेवल थ्री को मैं कहाँ से दे सकता हूँ? Params dot get this dot level three. Okay, so ये दिक्कत आ रही है लेवल थ्री की वजह से। आ, यहाँ पर मैंने लेवल थ्री इसमें दिया है। So what I am gonna do, let me remove this, okay, and main kurtas पे जाता हूँ। Now it's working fine. Okay, अगर अब मैं इसको रिफ्रेश भी करूँगा तो जाएगा नहीं। Okay guys, now it's working fine. And, uh, क्या करेंगे कि जैसे मैं कलर, uh, कलर वगैरह का है ना वो अनकमेंट कर देता हूँ ताकि हमारा फिल्टर सही से वर्क कर पाए। इसको करूँगा रिमूव एंड ये कर दूँगा। Okay, it's working fine. White पे क्लिक करता हूँ, सो कुछ हुआ नहीं। ओके, बैंगनी पे भी कुछ नहीं हुआ, ठीक है। साइज इसमें नहीं हुआ, प्राइस में okay, price is working, price एक वर्क कर रही है, ठीक है। इसके बाद ये वाला प्राइस सेक्टर में मुझे चाहिए। ओके, सो आप, अ, देख सकते हैं यहाँ पर price working fine but, uh, it's not working.
हम्म, ठीक है, अगर मैंने three nine nine two nine nine select किया तो इसके बीच का वाला ही मुझे दिखेगा, बाकी का नहीं दिखेगा। और, अ, डिस्काउंट भी देख लेते हैं, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy and eighty. I guess, uh, discount as well not working, so let's fix this. पहले तो कलर को फिक्स करते हैं, colours, colour, colour dot join. Hmm, okay, hmm, colour को मुझे ज्वाइन करना पड़ेगा इससे, तो इसके लिए what I need to do, इसको मुझे इससे रैप करना पड़ेगा। Now let's check, color will I guess work. White, बैंगनी, blue, this, this, purple, yellow. Okay, अगर मैं येलो पे क्लिक करता हूँ तो नहीं आ रहा है, पर्पल पे, ग्रीन पे नहीं आ रहा है, ब्लैक पे नहीं आ रहा है, वाइट, ब्राउन, ग्रीन। अच्छा, green and black, wow great. So what I am gonna do, let me go to here, page number, यहाँ पर मैं ज़ीरो दे देता हूँ, ठीक है। Now it will work. Okay, so मैंने वाइट दिया तो आप देख सकते हैं वाइट कलर के सारे। अगर बैंगनी दिया तो बैंगनी कलर का, अब ब्लू दिया तो ब्लू कलर के देख सकते हैं। इसके बाद ब्राउन दिया तो ब्राउन, बैंगनी गया, ब्राउन नहीं है, ग्रीन है, ठीक है, ग्रीन वाले देख सकते हैं। इसके बाद पर्पल भी देख सकते हैं। एंड अगर मैंने येलो दिया तो यहाँ पर येलो वाले देख सकते हैं केवल, एंड ब्लैक दिया तो येलो एंड ब्लैक दोनों देख सकते हैं, ठीक है। So colour is also working fine. Colour के बाद discount, so discount is not working, minimum discount, discount, अगर डिस्काउंट है तो डिस्काउंट दे दो, अदरवाइज ज़ीरो दे दो। ओके, बट पहले तो यहाँ पर गाइस डिस्काउंट दिख नहीं रहा है, ठीक है, इसको फिक्स करते हैं। So what I am gonna do, let me go to here, इंस्पेक्ट करता हूँ एंड देखता हूँ कि डिस्काउंट के पास, डिस्काउंट के लिए मेरे पास क्या है, डिस्काउंटेड परसेंट है। Okay, so I will copy this discounted percent, जाऊँगा यहाँ पर and app product card, so product card component, product component dot H T M L नहीं, प्रोडक्ट कार्ड कंपोनेंट, यहाँ पर डिस्काउंट में डिस्काउंटेड परसेंट देना है मुझे। सो डिस्काउंटेड प्राइस, यहाँ पर discounted percent, control V, now it will work. Okay, आप ट्वेंटी सेवन वाली देख सकते हैं। ओके, अब अगर मैं मिनिमम डिस्काउंट मेरे पास सेवेंटी है तभी चाहिए, ठीक है। सो ये वाला वर्क नहीं करा, यहाँ पर सिक्सटी वाला भी दिखा रहा है एंड सेवेंटी एट तो आएगा ही आएगा। So let's check why it's not working. So minimum discount, इसमें डिस्काउंट एंड यहाँ से डिस्काउंट आया क्या, params discount, so discount double C O U T है। Okay, so double C O U T discount, spelling mistake है गाइस, और कुछ नहीं है। Now it will be fine. Okay, so अब मैं डिस्काउंट सेवेंटी परसेंट करता हूँ तो मुझे केवल सेवेंटी परसेंट वाले ही दिखाई देंगे, ठीक है। अगर अगर मैं टेन परसेंट करता हूँ तो सभी दिखाई देंगे, राइट, ठीक है। आप देख सकते हैं it's it's also working. जैसे मैं फोर्टी परसेंट करता हूँ तो फोर्टी के नीचे के वाले सभी चले जाएंगे, सेवेंटी करूँगा तो सेवेंटी एंड सेवेंटी के ऊपर वाले ही दिखाई देंगे। ओके, सो ये भी वर्क कर रहा है, प्राइस का भी वर्क कर रहा है, ये भी वर्क कर ही रहा है, देख सकते हैं आप, ठीक है। And now let me go back, सभी को रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, सभी parameter. And ability, ability in stock में जो होगा वो, सो या सभी इन स्टॉक में है, आउट आउट ऑफ स्टॉक में तो हमारे पास कुछ है ही नहीं। एंड uh, इसके अलावा साइजेस में भी एस साइज, ये साइज, ओके, ये भी वर्क करेगा ही करेगा, डेफिनेटली करेगा। ओके, एंड uh, इसके बाद वन मोर बचा है प्रोडक्ट को सॉर्ट करने के लिए। So price high to low and low to high, तो कुछ हो नहीं रहा है, ठीक है। So let's do this as well.
तो सॉर्ट, यहाँ पर मैंने सॉर्ट के लिए कुछ नहीं बनाया क्या, सॉर्ट में मैं दे दूंगा, अगर सॉर्ट है तो सॉर्ट वाला दो, else price low to high दो, ठीक है। सो या सॉर्ट में मैंने ये दे दिया। Now let's check, so low to high, ठीक है, लो वाली प्राइस पहले आएगी। एंड, uh, अगर मैं हाई टू लो करता हूँ, अच्छा ये पराम्स तो सेट हो ही नहीं रहा है, ओके, तो सॉर्टिंग के लिए पराम्स गाइज, uh, सेट नहीं हो रहे हैं। सो लेट्स do this. इसके लिए गाइज हमें हैंडलर लिखना पड़ेगा, ठीक है, सॉर्टिंग के लिए। सो हैंडल मल्टीपल सिलेक्टर वगैरह नहीं, बल्कि एक मिनट मैं सॉर्टिंग का थोड़ा सा price low to high and high to low, okay. So क्या करूँगा, प्रोडक्ट कंपोनेंट में ये वाला है product high to low, low to high, and यहाँ पर click equal to handle single select filter, and यहाँ पर मैं दे दूंगा सॉरी प्राइस हाई। अब गाइस ये जो हैंडल है वो हमने बनाया था पिछले वीडियो में, मीन्स जब इसका फ्रंट एंड तैयार किया था, ठीक है, वो देख लेना आप। Let me copy this and इस पे भी मैं वो लगा दूंगा, ऑल शिफ्ट एफ, कॉन्फ़िगर करूंगा प्रीटियर पे, एंड, uh, प्राइस लो दे दूंगा यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर लो देनी थी, यहाँ पर हाई देनी थी। So low and, uh, low to high है, सो यहाँ पर प्राइस, अच्छा हाई टू लो है तो let me give here high, sorry H I G H, and यहाँ पर लो ही रहेगी शॉर्ट, ठीक है। Okay guys, I guess now it's will work. So low करता हूँ प्राइस, सो देख सकते हैं प्राइस हाई टू लो आ चुकी है, ठीक है, ज़्यादा प्राइस वाले प्रोडक्ट पहले आएंगे, और अगर मैं लो टू हाई करता हूँ, ठीक है, सो लो प्रोडक्ट वाले मीन्स, uh, या लो प्राइस वाले प्रोडक्ट पहले आएंगे, ठीक है। सो ये तो हो चुका हमारा प्रोडक्ट पेज कंप्लीट। अब क्या करते हैं, प्रोडक्ट डिटेल पेज पे जाते हैं, ठीक है।
So product detail page पे इसी पे मुझे क्लिक करके यहाँ पर मैं आ जाऊँगा प्रोडक्ट डिटेल पेज पे। एंड अभी के लिए तो मैं किसी भी पे क्लिक करूँगा तो सेम प्रोडक्ट आएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने आ, वो कॉल नहीं किया है, इसको डायनामिक नहीं बनाया है means. Okay, so let me open product detail. So product detail component, okay, and यहाँ पर this dot product service. So यहाँ पर मुझे प्रोडक्ट सर्विस की ज़रूरत पड़ेगी। Let me do this product service and product service. Okay, but इसको मुझे प्राइवेट भी बनाना पड़ेगा। So private and one more thing is one second, इसको करता हूँ क्लोज। अगर मैं किसी पे भी क्लिक कराऊँ ना तो इसकी आईडी फाइव रह, हाँ, रहती है, ठीक है। इसको, इस आईडी को मुझे डायनामिक बनाना है, तो मैं क्या करूँगा कि प्रोडक्ट कार्ड में जाऊँगा एंड यहाँ पर नेविगेट में हमने फाइव लिखा ना, इसके बजाय मैं यहाँ पर दे दूंगा आईडी एंड यहाँ से मैं दूंगा आईडी एनी दे देता हूँ। और what I am gonna do, actually I have a product here, so no need to give this. Product dot I D मैं दे सकता हूँ, product dot I D, okay, this product. And what it's uh, cannot find uh, product, did you mean it uh, this dot product? Yes, I mean it. So this dot product dot id, okay. And uh, yeah, अब मैं चलता हूँ यहाँ पर मेन कुर्तास पे, किसी कुर्ता पे ट्वेंटी फाइव आ रहा है, ठीक है। अगर किसी और पे क्लिक करता हूँ जैसे इस पे, तो इसकी सेवन आईडीज आ रही है। Okay, now let's access this ID in product detail component. So product detail component, okay, let me, तो सबसे पहले तो मुझे आईडी को एक्सेस करना पड़ेगा। इसके लिए I guess हम राउट एक्टिवेटेड राउट का यूज़ कर सकते हैं। हाँ, let's use this. So what I am gonna do, यहाँ पर मैं एक्टिवेटेड राउट डिफाइन करूँगा, private activated route and activated route.
Activated route dot snapshot dot params map, uh, params map and यहाँ पर डॉट गेट्स एंड यहाँ पर आईडी। ओके, अब इस आईडी का यूज़ करना है हमें। So let's do this. I can copy this. यहाँ पर कॉन्स्ट आईडी इक्वल टू ये दे सकता हूँ and, uh, this dot product service dot, uh, find product by ID and यहाँ पर दे दूंगा ID. ओके, लेट्स चेक कि प्रोडक्ट डेटा मिला या नहीं मिला। प्रोडक्ट डिटेल्स, ओके आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास प्रोडक्ट डिटेल्स आ चुकी है। So now what I need to do is, uh, related product review selected and, uh, अच्छा प्रोडक्ट डिटेल को मुझे एक्सेस भी तो करना पड़ेगा। सो लेट्स डू दिस। इसके लिए what I am gonna do, uh, product component में हमने जो ये सिलेक्ट के लिए बनाया था ना, इसी को मैं करूँगा यहाँ से कॉपी, जाऊँगा प्रोडक्ट डिटेल में एंड यहीं पर, हम्म, स्टोर दे दूँगा, ठीक है। स्टोर अभी मेरे पास नहीं है ना फिलहाल, private store store and, uh, select को इंपोर्ट कर लूँगा, store store dot product. Okay, तो यहाँ पर मुझे इसको देना पड़ेगा ऐसे, ऐप स्टेट, ठीक है, एंड इसको कर दूंगा रिमूव, दैट्स इट। अब this dot product product details, या फिर ये यहाँ पर मैं प्रोडक्ट भी दे सकता हूँ any. Okay, this dot product में प्रोडक्ट डॉट प्रोडक्ट दे दूंगा, ठीक है। एंड यहाँ पर भी मैं प्रोडक्ट दे देता हूँ। And now let me show you store data. तो स्टोर डेटा में आप देख सकते हैं मेरे पास ये स्टोर डेटा आ चुका है, इसकी साइजेस वगैरह यहाँ पर हैं। And yeah that's it. Now what I need to do is, category की ज़रूरत नहीं है मुझे, एक डिस्क्रिप्शन की ज़रूरत है, टाइटल की ज़रूरत है एंड, uh, प्राइस वगैरह की ज़रूरत है, ठीक है। So discounted price, discount percent, okay let's do this. So जाऊंगा मैं यहाँ पर, रिमूव करूँगा इसको एंड, uh, यहाँ पर मैं दूंगा product dot image U R L, okay. And, uh, इसको मुझे ब्रैकेट से रैप करना पड़ेगा इसको डायनामिक बनाने के लिए। Let's check. So main kurtas, अच्छा इमेज नहीं आ रही है, image URL product. So let's see what is the problem. Store data, image URL, I M A G E, okay, I M A G E, product dot image URL S R C में। हम्म, ओके, इसको अभी यही रहने दो। मैं मेन सॉलिड पे यहाँ पर, आ, टाइटल चेंज करता हूँ, product dot T I T L E title and, uh, product dot, uh, brand. So अच्छा वो भी नहीं आया। हम्म, this dot, uh, product, product dot product आएगा, ठीक है, प्रोडक्ट्स नहीं आएगा। Okay, now it's working fine. यहाँ पर ये भी आ चुका, ये भी आ चुका है। एंड, uh, अब इसकी प्राइसेस वगैरह चेंज कर लेते हैं, ठीक है। सो प्रोडक्ट डिटेल में Product dot discounted price, discounted percent, okay. इसके अलावा साइजेस वगैरह तो यही रहेगी। इसके बाद एक डिस्क्रिप्शन चेंज करनी है, सो यहाँ पर दे देंगे डिस्क्रिप्शन में प्रोडक्ट डॉट डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो ये ट्रेडिशनल वाले डिस्क्रिप्शन भी यहाँ पर आ चुकी एंड ये वाले हमारी डमी है तो वो इसको यही रहने देंगे, कुछ इसमें चेंजेस नहीं करेंगे। ओके, और ये इमेज ऐसा क्यों आ रहा है? Let me go to another image, all right, ठीक है, हम्म, सही है। Okay, no problem. So product detail page हमारा हो चुका कंप्लीट। अब यहाँ पर हमारा कार्ड, ये वाला कार्ड, सो कार्ड में डम्मी प्रोडक्ट्स है, ठीक है। कार्ड को करते हैं fix. So what I need to do is, चाहूँगा मैं कार्ड में कंट्रोल पी और मे बी एक दो आइटम ऐड करके देखते हैं, ठीक है। सो प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट डिटेल में यहाँ पर मेरे पास जो ऐड टू कार्ड है ना, इसके ऊपर click, handle add to cart, अच्छा मैंने लगाया हुआ है। Okay, handle add to cart, यहाँ पर मुझे this dot, uh, this dot, uh, cart service की ज़रूरत पड़ेगी। So let me define here cart service as well. Okay, so private cart service and, uh, cart service. Okay, अब cart service dot this dot cart service, okay, cart service sir service cart service this dot cart service dot, actually इस दिस को मुझे यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा, तब जाके ये वर्क करेगा सही से। Okay, this dot cart service dot add item to cart आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, एंड यहाँ पर मुझे आइटम की आईडी देनी है। So what I am gonna do, यहाँ पर प्रोडक्ट आईडी एनी दे देता हूँ। एंड, uh, वो प्रोडक्ट आईडी मैं कहाँ पर दूंगा, यहाँ पर this dot product ID equal to ID, and यहाँ पर let me give product ID, this dot product ID. Alright, so ये प्रोडक्ट आईडी मैंने यहाँ पर दे दी। अब, uh, now let's check कि इट्स वर्किंग और not. So add item to cart करने के लिए इंस्पेक्ट करके चेक करते हैं पहले तो इट्स वर्किंग और नॉट। अरे यार इसको मुझे छोटा बनाना है थोड़ा सा। ओके, एंड, uh, इसको क्लियर कर लेते हैं। अब करते हैं add to cart. Okay, so, uh, मुझे एक एरर मिला है। क्या एरर मिला है? JSON parse error can not instance, uh, com dot Zosh request add item or the last one creator exists API card item from value number. अच्छा ये नंबर होना चाहिए। Okay, so let's, uh, give it, uh, number. इसको नंबर बनाते हैं, ठीक है। सो नंबर, ओके, एक बार फिर से ट्राई करेंगे साइज सिलेक्ट करके। पिछली बार साइज भी मैंने सिलेक्ट नहीं की थी, तो एस, एस सिलेक्ट किया, एड टू कार्ट पे क्लिक किया एंड, uh, सिलेक्टेड साइज तो एस आ चुकी है, लेकिन ये, ये क्या बोल रहा है इस बार, category method to deserialize from number value. हाँ यार कुछ अच्छा सा एरर दो तो पता चले। Can not construct instance of, uh, cat, अच्छा कैटेगरी नहीं, तो serialize from number value. Okay, हाँ लेट्स चेक इनसाइड सर्विसेज। हाँ कहाँ पर चेक करना है बे, product detail. Okay so guys यहाँ पर मुझे आ, दिक्कत ये है कि service, let me show you that cart service, cart service. Okay and ये है हमारा एड टू कार्ट आइटम। यहाँ पर हमने रिक्वेस्ट डेटा दिया है, ठीक है। सो रिक्वेस्ट डेटा कुछ इस फॉर्म में देना है कि इसमें, आ, पेलोड में data, uh, means, uh, sorry not here, हम्म, यहाँ पर, यहाँ पर मुझे रिक्वेस्ट डेटा देना है, ठीक है। एंड, uh, या तो रिक्वेस्ट डेटा कुछ मुझे इस फॉर्म में देना है। Let me show you that as well. So const, uh, data equal to, यहाँ पर मुझे साइज देनी है इसमें, तो this dot selected size. इसके अलावा प्रोडक्ट आईडी कुछ मुझे इस तरह देनी है, product ID this dot product ID, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे ये वाला डेटा देना है। So now, now it will work fine. Okay, अब एम सिलेक्ट करता हूँ एंड एड पे का क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं एडेड आइटम, ये पास, ये आइटम मेरे पास आ चुकी है, ठीक है। Okay, and, uh, what I am gonna do, यहीं पर गाइस कार्ड को भी गेट कर ही लेते हैं, ठीक है। This dot, uh, cart service dot get cart, ठीक है। गेट कार्ड को भी यहीं पर, uh, कॉल कर देते हैं एंड ये नेविगेट वाला जो है इसको यहाँ पर रखते हैं लास्ट में, ठीक है। ओके, सो अब हमारे पास कार्ड भी यहाँ पर कॉल हो चुका है। सो कार्ड में अब हम जा सकते हैं control P, cart, cart component and, uh, या कार्ड मैंने काम करेंगे यहाँ पर एन जी ऑन it लगाएंगे। So N G on it in, N G on it, N G on in it, ठीक है। हाँ, यहाँ पर private cart service, हाँ, कार्ड, कार्ड सर्विस की गाइस यहाँ पर मुझे ज़रूरत पड़ेगी। सो कार्ड सर्विस, अब ये जो कार्ड सर्विस है इसमें से गो-, आ, गेट कार्ड यहाँ पर कॉल कर लूँगा। अब देखते हैं इसके लिए मुझे कुछ मिला या नहीं। ओके, कुछ मिला तो नहीं है, I guess मैंने, आ, लॉगिन नहीं किया होगा, ठीक है, जाने दो उसको। क्या करते हैं, डायरेक्टली हम इसको एक्सेस करते हैं स्टोर को। तो स्टोर को एक्सेस करने के लिए मैं पिछले, आ, प्रोडक्ट डिटेल में जो हमने बनाया था वो ये वाला, इसको मैं कॉपी करूँगा एंड यहाँ पर करते हैं पेस्ट, कंट्रोल we. सो क्या है this dot store, तो पहले तो स्टोर मेरे पास नहीं है, so let me define here store.
Store alt Z and alt shift F, okay, select store dot product. Okay, तो स्टोर में मुझे यहाँ पर ऐप स्टेट देना पड़ेगा, ऐप स्टेट, एंड, uh, इसको मैं रिमूव कर दूंगा, ठीक है। ये इसका टाइप मैंने इंटरफेस दिया हुआ है गाइस, ये इंटरफेस हमने बनाया था, आपको पता होगा, ठीक है। Now this dot product, this dot product की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, मुझे card item, sorry cart item की ज़रूरत है, या so cart items, let me give here cart items, cart, cart items and इसको एनी दे देते हैं, ठीक है। ओके, now इस कार्ड आइटम को क्या करेंगे, सो this dot product इसको रिमूव करते हैं, this dot product की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, this dot card items, ठीक है। This dot card items में से मैं क्या दूंगा, यहाँ पर गाइस हम प्रोडक्ट रिटर्न कर रहे थे ना, प्रोड-, अब प्रोडक्ट रिटर्न करने की ज़रूरत नहीं है, अब मैं कार्ड रिटर्न करूँगा, ठीक है, कार्ड रिड्यूसर से। सो यहाँ पर आएगा कार्ट, अब cart dot, हाँ, लेट्स चेक कार्ट रिड्यूसर, मैं वैल्यू भूल चुका हूँ, पता नहीं है इसमें क्या क्या चीज़ें रखी है हमने। सो कार्ट रिड्यूसर, हाँ, इसमें हमारे पास कार्ड आइटम्स है एंड कार्ड है, दो चीज़ें हैं। सो ठीक है, so cart dot cart items, ठीक है, एंड यहाँ पर कार्ट डॉट कार्ड आइटम्स, या एंड यहाँ पर स्टोर डेटा करके इसको चेक कर लेते हैं कि स्टोर डेटा में मुझे कुछ मिला या नहीं मिला। User, okay, this dot cart service, cart service, cart service, store dot cart, app module में हमने डिफाइन तो किया है ना guys, let me check. So where is our state and app module, यहाँ पर है ऐप मॉड्यूल। कार्ड में कार्ड रिड्यूसर हमने ऑलरेडी दिया हुआ है, कार्ड स्टोर देते हैं, ठीक है। फिर भी नहीं आया, सोर्स स्टेट वगैरह, ठीक है, इसको छोड़ो। Get user success, user profile आ रही है। आ, अब क्या दिक्कत है भाई? So what I am gonna do, let me go to here, this dot store dot pipe, N G on it तो सही है ना, N G on init, init this dot cart service dot cart item. So let me go to this dot cart service, service एक बार चेक कर लेते हैं, इसमें कुछ दिक्कत है क्या? सो कार्ट सर्विस, यहाँ पर है cart service, add item to cart, okay cart service, ये वाली हमारी cart service, console add item, ये सही है। गेट कार्ट, हम्म, यहाँ पर API header get method pipe दिया हुआ है। हम्म, सो ये कंसोल नहीं हो रहा है, why get cart? Hmm, N G on it में ये कंसोल होना चाहिए, cart component N G on init, N G on init this dot cart service dot get cart, पहले ही मैं कॉल कर रहा हूँ सबसे पहले। सो, यहाँ पर मैं कुछ कंसोल करूँ, console dot log hello cart. अच्छा, अब यहाँ पर हमारे पास कार्ड आ चुका, आप देख सकते हैं। लेकिन अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो I guess ये जो कार्ड सर्विस है ना, इसको मुझे कहाँ पर कॉल कर लेना चाहिए, ऐप मॉड्यूल में। सो, हमारी एप्लीकेशन जब रेंडर होती है ना फर्स्ट टाइम, उसी टाइम इसको भी लाइक यूज़र के साथ जब हम गेट यूज़र करते हैं ना, गेट यूज़र को कॉल, ठीक है, उसी के साथ गाइस ऐप कंपोनेंट में यहाँ पर हम कर देते हैं this dot user service and this dot cart service dot get cart यहाँ पर दे देते हैं, private cart service and cart service, cart sir cart service. Okay, अगर अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो dot get cart, hmm let me go to cart component, नहीं cart service, this dot H T T P dot get get cart success user. अब यहाँ से भी इसको कॉपी करूँगा एंड, uh, यहाँ पर दे, दे दूँगा। Okay, now I guess it should be work. यहाँ पर देख सकते हैं हमारा कार्ड आ चुका है, कार्ड आइटम वगैरह सब कुछ आ चुका है इसमें, ठीक है।
बट यहाँ पर भी तो यार वर्क तो करना ही चाहिए, लेकिन चलो कोई नहीं, ठीक है। अब कार्ड आइटम हमारे पास जो आई है कार्ड आइटम्स वो सारी रेंडर कर देते हैं, ठीक है। So what I am gonna do, यहाँ पर प्राइस डिटेल है ये का ऐप कार्ड आइटम। अब यहाँ पर मैं आइटम दे दूंगा, so item control C item, and यहाँ पर आइटम ऑफ कार्ड आइटम्स, ठीक है। हम्म, या that's it, card items, card items does not exist. Okay, let's check cart items, cart items. Hmm okay guys, so फिर से एक बार यहाँ पर गलती हो गई थी, एन जी ऑन it आएगा और मैंने कुछ और ही लिख दिया था, ठीक है, N G on it and yeah now it will work. So let's see cart dot cart items, okay. And अब जैसे ही मैं ब्राउजर में चेक करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे पास दो प्रोडक्ट्स आ चुके हैं, ठीक है, लेकिन ये डायनामिक नहीं है। So let's make it dynamic as well. So what I am gonna do, card items, यहाँ से मैं कार्ड आइटम सर्च कर लूँगा, ठीक है, कार्ड आइटम कंपोनेंट, एंड uh, यहाँ पर मैं एक इनपुट रिसीव करूँगा, इनपुट, एंड uh, ये रहेगा card item. So card item and any दे देते हैं, ठीक है। अब इस कार्ड आइटम को गाइस मैंने यहाँ पर दिया था, आपको पता होगा, let me show you that as well. आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आइटम करके दिया था, ठीक है। सो यहाँ पर मैं कार्ड आइटम कर दूंगा एंड इसको ब्रैकेट से रैप करना पड़ेगा, ओके। अब ये वाली आइटम यहाँ पर आ जाएगी। Now what I can do, card item में जा सकता हूँ अब मैं, हाँ इसको मैं क्लोज करता हूँ, ठीक है, इसको भी क्लोज कर दूंगा। आ, चलो कार्ड आइटम, Okay, and यहाँ पर अब मैं टाइटल दे सकता हूँ डायरेक्टली, ठीक है। So card item dot, uh, product, इसके अंदर प्रोडक्ट होगा एंड, uh, प्रोडक्ट के अंदर टाइटल मिलेगा। सो लेट्स चेक, हाँ नहीं मिला क्या? Okay, let's, uh, refresh this page and, uh, यहाँ पर कार्ड में देखते हैं, कार्ड आइटम्स में, uh, product dot T I T L E, T I T L E, product dot T I T L E title. Okay, and, uh, लग गया तो इस इमेज को भी चेंज कर देंगे। सो, यहाँ पर मुझे देना है card item dot product dot image U R L and that's it. अब एस आर सी जो है इसको मैं ब्रैकेट से रैप कर दूंगा, ठीक है। ओके, अब आप देख सकते हैं ना इट्स वर्किंग फाइन। एंड यहाँ पर, uh, साइज भी दे दूंगा मैं, सो डबल देना पड़ेगा, card item dot, uh, size and, uh, seller में यहाँ पर मैं ब्रांड दे दूंगा, ठीक है। So card item dot, uh, brand and, uh, यहाँ पर प्राइस आ जाएगी। So card, card item dot, uh, product dot price and यहाँ पर आ जाएगी, uh, discounted price. Okay, so card item dot, uh, product dot, uh, discounted price आप यहाँ पर देख सकते हैं। एंड यहाँ पर मुझे देना है डिस्काउंटेड परसेंट, सो वो भी दे सक-, दे देते हैं card item dot, uh, product dot, uh, discounted percent and, uh, okay let's, uh, check, price undefined आ रही है, ठीक है। सो प्रोडक्ट डॉट प्राइस आएगा actually. Okay, now it's working fine and या अब मेरे पास दो प्रोडक्ट आ चुके हैं, ठीक है। आ, मेन कुर्तास में जाके मैं कोई और प्रोडक्ट भी एक ऐड करता हूँ यहाँ पर, ठीक है। इसको, आ, साइज एल सेलेक्ट करता हूँ, ऐड टू कार्ड, एंड आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास प्रोडक्ट आ चुका है, ठीक है। Okay, so now what I have to do, चेकआउट पे क्लिक कर सकता हूँ मैं, ठीक है। सो, जैसे ही चेकआउट पे क्लिक करूँगा सो ये मुझे यहाँ पर रिडायरेक्ट कर देगा। एंड, uh, यहाँ पर एक एड्रेस दे के, ठीक है, यहाँ पर मुझे कोई एक एड्रेस देना पड़ेगा। एंड जैसे ही डिलीवर पे क्लिक करूँगा तो Order क्रिएट होगा, ठीक है। So let's do this. So checkout page पे जाऊँगा, so control P, checkout component, हाँ एक्चुअली चेकआउट कंपोनेंट नहीं है, अच्छा एड्रेस फॉर्म यहाँ पर है, ओके। एंड यहाँ पर हैंडल सबमिट आप देख सकते हैं, ठीक है। सो हैंडल सबमिट में यहाँ पर मैं ले लूँगा order service, so private order service and, uh, order service कुछ ऐसा, ठीक है। अब इस Order सर्विस को मैं इंपोर्ट कर लूँगा। हैंडल सबमिट पे this dot order service dot create order, यहाँ पर मुझे Order क्रिएट करना। अब क्रिएट Order में गाइज मुझे क्या देना है, so let me, okay wait guys, give me just one second. Okay, ये क्या है address form component. Okay, so इसमें मुझे रिक्वेस्ट डेटा देना है, अच्छा, और रिक्वेस्ट डेटा में क्या आएगा, okay no worries, let me give here value, form value, request data में फॉर्म वैल्यू दे देते हैं, ठीक है। So what can I give here, form value, okay. And, uh, या इसको ट्राई करते हैं, यहाँ पर, uh, नेम देके, सो राम, लास्ट नेम में कपूर दे देते हैं, एड्रेस में मुंबई दे देते हैं, सिटी में भी मुंबई दे देते हैं, स्टेट में महाराष्ट्र दे देते हैं, zip code four two double zero one, okay, and mobile number one four six seven eight, okay. Deliver here पे क्लिक करते हैं and let's check our inspect.
क्रिएटेड Order. ओके, हमारा Order आप देख सकते हैं यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। अब Order की आईडी कितनी है, वन है। ओके, नो प्रॉब्लम, Order की आईडी वन है। हाँ, यहाँ पर हमारा एड्रेस आ चुका है, हमने जो भी दिया था, Code With Zosh. अच्छा नहीं, ये डमी एड्रेस है। ओके ठीक है, नो वरीज, एड्रेस को चेंज कर देंगे। आ, यहाँ पर जो हमारा शिपिंग एड्रेस है ना, यहाँ पर आया है। हम्म, हम्म, राम कपूर मुंबई, मुंबई मैंने जो दिया था वो यहाँ पर आया है। ठीक है, नो वरीज, एड्रेस को चेंज कर देंगे। लेकिन पहले ये देख लेते हैं कि यहाँ पर प्रोडक्ट क्यों नहीं आया। ठीक है, प्रोडक्ट में डेटा क्यों नहीं आया। सो लेट्स चेक दिस। ये कौन सा पेज है, I guess, uh, payment page है। ठीक है, so let's check, control P, payment component, and यहाँ पर, uh, ऐप कार्ट आइटम। ओके, यहाँ पर मुझे कार्ड आइटम देनी थी। So cart item equal to, uh, item. Okay, and इसको मैं करूँगा रैप इससे, एंड यहाँ पर प्रोडक्ट की बजाय अब मैं दे दूंगा आइटम, आइटम ऑफ। ओके, तो सबसे पहले तो गाइस मुझे यहाँ पर Order गेट करना पड़ेगा। So let's get this order. Okay, so what I am gonna do, control P. Okay, जैसे हम Order गेट कर लूँगा तो इसके बाद मैं यहाँ पर Order दे सकता हूँ। ठीक है, Order डॉट, uh, प्रोडक्ट या फिर Order डॉट, uh, Order डॉट आइटम वगैरह जो भी है वो मैं दे सकता हूँ। ठीक है, लेकिन इससे पहले मुझे यहाँ पर, uh, Order को गेट करना पड़ेगा। So let's do this, N G on init, N G on init. Okay, so पहले तो मुझे ये आईडी एक्सेस करनी पड़ेगी यहाँ पर जो मैंने दी है ना Order आईडी ये वाली। So let's access this ID. So let ID equal to this dot और एक्टिवेटेड राउट। सो मेरे पास कंस्ट्रक्टर नहीं है, यहाँ पर मुझे डिफाइन करना पड़ेगा constructor. So private activated route, activated route and, uh, private. इसके बाद मुझे यहाँ पर, uh, Order सर्विस की भी ज़रूरत पड़ेगी। So order service, order service, And activated route dot snaps snapshot dot params map and dot get and यहाँ से मुझे आईडी गेट करनी है। सो आईडी मैंने क्या दी है, let me check, order ID, ठीक है। Let's get order ID, I guess order ID ही आएगा या फिर आईडी आएगा, क्योंकि मुझे इसको गेट करना है। So I need to give here order ID like this, okay. And यहाँ से हम चेक करेंगे इफ आईडी हमारे पास आ गई है, then this dot order service dot get order by ID and इसको दे देंगे आईडी, दैट्स इट, ठीक है। Now what I need to do is, अब मुझे इसको गेट करना है, ठीक है। सो दिस डॉट स्टोर, यहाँ पर स्टोर नहीं है, let me define store, private store and store and app state दे देते हैं यहाँ पर। इसको करते हैं इंपोर्ट, ऐप स्टेट को भी इंपोर्ट कर लेते हैं, ठीक है। So this dot store dot इसके ऊपर हम पाइप लगा सकते हैं एंड यहाँ पर स्टोर को रिटर्न करेंगे, स्टोर डॉट Order, ठीक है, स्टोर डॉट Order इसकी ज़रूरत नहीं है, स्टोर डॉट Order, अच्छा order does not exist on app state, so let me go to first app module, ठीक है। ऐप मॉड्यूल में मैं चेक करूंगा कि Order रेड्यूसर के लिए क्या है, Order ही है। एंड हमारा जो ऐप स्टेट है इसमें order, okay order, but before this यहाँ पर मुझे सिलेक्ट करना पड़ेगा, select store and store dot order, यहाँ अब मैं कुछ ऐसा दे सकता हूँ एंड सिलेक्ट को मैं इंपोर्ट कर लूँगा, ओके। इसके बाद इसको मुझे सब्सक्राइब करना पड़ेगा एंड यहाँ से मुझे मिलेगा Order, uh, ऐसे दूंगा मैं Order Okay, and this dot order, यहाँ पर मैं Order दे सकता हूँ। So order equal to, sorry any दे दूंगा अभी, एंड यहाँ पर this dot order equal to order dot order order order. Okay, now let me go to here and check. इसको मैं रन करूँगा एक बार। हम्म, क्या बोल रहा है ये, image URL. Okay, no problem. तो इसको ना हम, अ, चेकआउट, सॉरी पेमेंट्स, थोड़ी देर के लिए मैं इसको कर दूंगा कुछ इस तरह। ओके, एंड करूँगा इसको रिफ्रेश। हम्म, तो Order हमारा आया या नहीं आया? Let's check. Payment success component ng on init, init right, या if ID activate route order ID. अच्छा आईडी नहीं आई क्या? So let me console it, console dot log and ID. लेकिन आईडी मुझे क्यों नहीं मिली? Don't know. ID नल क्यों आ रही है भाई? अगर मैं यहाँ पर आईडी दूंगा तो ओके, सो आईडी दी तो मैंने यहाँ पर 1 आ चुकी है। I guess ये, ये वाली आईडी है, ठीक है। आ, ये वाली भी Order आईडी है एंड ये यहाँ पर भी आ रही है। Okay guys, no worry. So let's, uh, do this now and, uh, यहाँ पर चेक करते हैं, Order बाय आईडी आ चुका है हमारे पास। इसमें है Order आइटम्स, Order आइटम्स में भी होगा हमारे पास product. Okay, so Order items, यहाँ पर मुझे Order आइटम्स देनी है। सो चाहूँगा मैं पेमेंट सक्सेस में यहाँ पर Order डॉट Order आइटम्स, ठीक है, एंड वो वाले आइटम्स मैं इसमें पास कर दूंगा। And now it will work perfectly fine guys, you can see that. Okay, now it's working fine. And अब यहाँ पर चेकआउट पे मुझे लगाना है पेमेंट का। हाँ, एक्चुअली यहाँ पर, अ, ये जो एड्रेस का है ना, ये ठीक से वर्क नहीं कर रहा है। So what I am gonna do, address को यहाँ पर मैं एड्रेस दे देता हूँ। ओके, एड्रेस and equal to address दे देता हूँ, ठीक है। अब ये एड्रेस मुझे यहाँ पर डिफाइंड करना पड़ेगा actually, so address and any दे देता हूँ। और एक काम कर सकता हूँ मैं डायरेक्ट यहाँ पर, अ, Order डॉट शिपिंग एड्रेस दे सकता हूँ, ठीक है। So let me go to here and, uh, यहाँ पर ऐसे जाऊँगा मैं, इसको करूँगा ओपन। एक्चुअली डायरेक्ट मैं कार्ड में भी तो जा सकता हूँ एंड, uh, चेकआउट पे क्लिक करूँगा। यार यहाँ पर मुझे फिर से वो सब देना पड़ेगा, चेकआउट पेमेंट। एक काम करता हूँ, वही Order एक्सेस करने की ट्राई करता हूँ। तो इसमें क्या था, I guess, uh, let me check the route, app module, app routing, uh, कौन सा था, Order कंपोनेंट नहीं, पेमेंट सक्सेस कंपोनेंट भी नहीं, payment component, so order details component, order and ID, payment component, checkout ये वाला, ठीक है। इसको मैं डायरेक्ट एक्सेस करता हूँ। Order आईडी मुझे याद है 1 थी, control V, checkout, order ID देते हैं 1। ओके, सो, हम्म, या मुझे क्या चेक करना था यहाँ पर, हाँ इसको, so order, order by ID यहाँ पर आप देख सकते हैं, Order बाय आईडी, इसमें शिपिंग एड्रेस, सो ये वाला शिपिंग एड्रेस करूँगा इसको कॉपी एंड पेमेंट में यहाँ पर दे दूंगा वो शिपिंग एड्रेस, ठीक है। हम्म, shipping address. Uh, now app address card, so ये वाला एड्रेस कार्ड कंपोनेंट, यहाँ से मैं एड्रेस ले रहा हूँ, ठीक है। अब इस एड्रेस का यूज़ करूँगा यहाँ पर मैं Code With Zosh, address dot full name and, uh, address dot last name, sorry first name and first name and last name. So Ram Kapoor आ चुका है, ठीक है, आप देख सकते हैं सक्सेसफुली।
हाँ, यहाँ पर मोबाइल नंबर दे देंगे, एड्रेस डॉट मोबाइल, फिर यहाँ पर सिटी देते हैं एड्रेस डॉट सिटी, इसके अलावा address dot state, shipping address में और क्या है, स्ट्रीट एड्रेस है, ठीक है। सो कॉपी करता हूँ मैं स्ट्रीट एड्रेस एंड यहाँ पर कंट्रोल we, ठीक है। यहाँ पर जिप कोड भी दे देते हैं स्टेट के बाद लास्ट में। अब एड्रेस डॉट जिप कोड, अरे ये नहीं, हम्म, zip, zip code, zip code address, हम्म, सही तो है। क्या बोल रहा है, address card component street address not exist, okay no worries, street address, address dot street address आएगा, ठीक है, इसलिए दिक्कत आ रही थी। ओके, अब now it's working fine guys, अब देख सकते हैं अब एड्रेस भी हमारा डायनामिक है एंड, uh, ये भी। अब जैसे मैं चेकआउट पे क्लिक करूँगा ना तो हैंडल पेमेंट वाला मुझे यहाँ पर कॉल करना है। एक्चुअली पेमेंट का जो है गाइस वो मैंने, आ, इम्प्लीमेंट नहीं किया, मीन्स, आ, पेमेंट के लिए हमने कोई सर्विस नहीं लगाई थी, तो या गाइस मुझे वो एक मेथड इसमें ऐड करनी पड़ेगी, ठीक है। So let's do this quickly. Payment में गाइस हमारे पास क्या आएगा कि लिंक को जनरेट करने के लिए एक एक्शन की ज़रूरत पड़ेगी। So let's do this action and service दोनों। सो यहाँ पर मैं लिखता हूँ पेमेंट, पेमेंट एंड यहाँ पर payment dot action dot T S. Okay, so guys starting में हमने, अ, ये सब मैंने आपको बताया था कि कैसे आपको, अ, इसके लिए एक्शन लिखना है, सर्विस लिखनी है, ठीक है। सो इस बार मैं क्या करूँगा कि इसमें से कॉपी पेस्ट कर लूँगा, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं गवाऊँगा। कॉपी and paste. Okay, इसको मैं कर देता हूँ रिमूव। वेट गाइस, बट इसके लिए हमें पेमेंट इंटीग्रेशन की ज़रूरत पड़ेगी और पेमेंट इंटीग्रेशन हमने नहीं किया है, ठीक है। सो इस वीडियो को यहीं तक रखना होगा या गाइस, रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक, क्योंकि इसमें हमने पेमेंट इंटीग्रेट अभी तक नहीं किया है। सो पेमेंट इंटीग्रेशन करेंगे गाइस नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। And I guess one more thing मुझे करनी है यहाँ पर, ये अपडेट करने के लिए मैंने नहीं किया है, तो इसको अपडेट कर लेते हैं, ठीक है। एंड रिमूव के लिए भी हमने फंक्शनलिटी नहीं बनाई है। So let me go to cart item component and यहाँ पर I guess I guess मैंने इसमें हैंडलर लगाया होगा, क्लिक अपडेट कार्ड आइटम, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं update cart item and update cart item and remove cart item, ठीक है। वो सब हैंडलर मैंने यहाँ पर दिया हुआ है। सो, इसमें अब गाइस मुझे केवल कंस्ट्रक्टर बना के कंस्ट्रक्टर एंड यहाँ पर प्राइवेट क्या करूँगा कि स्टोर स्टोर नहीं, कार्ड आइटम और sorry cart service, cart service, cart service, cart service, अच्छा कार्ट सर्विस, कार्ट सर्विस के लिए मुझे कोई सजेशन क्यों नहीं दे रहा है? सो let me check, क्या नाम दिया है भाई इसका, cart service, copy, constructor, private, control V and करूँगा इसको remove cart service. Oh wow, private cart service and cart service, okay ऐसे देना था तब जाके ये मुझे सजेशन देगा। ऑलराइट, अब यहाँ पर update cart item and remove cart item के लिए हम दे देते हैं, ठीक है। So P guys give me just one second.
Okay, so this dot, uh, cart service dot update है तो ऐड के लिए एंड रिमूव के लिए आएगा। So update cart item, update cart item, and यहाँ पर मुझे कुछ चीज़ें देनी पड़ेगी, लाइक कार्ड आइटम देनी पड़ेगी, कार्ड आइटम आईडी देनी पड़ेगी। So cart item ID, okay, this dot, uh, cart item, यहाँ पर जो भी कार्ड आइटम है ना, cart item dot ID दे देंगे, ठीक है। इसके अलावा what next, यहाँ पर मुझे डेटा देना पड़ेगा। अब डेटा में यहाँ पर क्वांटिटी आएगा, so quantity, quantity dot, uh, quantity plus this dot, uh, cart item dot quantity. अब ये यहाँ पर, uh, क्वांटिटी की बजाय मैं नम दे सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मैं नम ले रहा हूँ ना, इसलिए। Okay, now, uh, I guess now it will work, so let's check. And मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पर कुछ आया क्या, अपडेट आइटम, एंड यहाँ पर ये बोल रहा है कि अनडिफाइंड, इसको आईडी नहीं मिली। Okay, so cart item ID, this dot cart item dot ID, and क्या करता है कार्ट सर्विस में ही ऐड नहीं, गेट नहीं, रिमूव नहीं, update, console dot log reg data and, uh, request data दे देते हैं, ठीक है। Now let's check. हाँ, इसमें ही कुछ दिक्कत है, बट क्या दिक्कत है रेक डेटा में, कार्ड आइटम क्वांटिटी तो 2 आ रहा है, लेकिन कार्ड आइटम आईडी अनडिफाइंड आ रही है। Okay, no problem, let's check cart item component, cart item dot ID ऐसे आएगा, ठीक है। I guess now it will work.
अपडेटेड आइटम, ओके ओके, अब इसमें क्वांटिटी टू हो चुकी है, अब इसमें क्वांटिटी थ्री हो चुकी होगी। Let me check. Okay, अब ये गाइज क्वांटिटी हमने डायनामिक नहीं बनाई थी, ठीक है। So what I need to do, यहाँ पर इसकी क्वांटिटी कहाँ पर दिख रही है, रिमूव यहाँ पर, ठीक है। So card item dot quantity देना पड़ेगा मुझे, ठीक है। सो, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन आ चुका है, ठीक है। अब फोर हो चुका है एंड इसको भी अगर मैं चेंज कर रहा हूँ तो हो रहा है। ऑलराइट, अब ये जो बटन डिसेबल था ना, इसको मैं अनेबल कर दूंगा। सो, ये बटन कहाँ पर है, ऐड का यहाँ पर है। Let me make it like this, format document. And ये जो रिमूव का, सॉरी, हम्म, इस बटन को मैंने डिसेबल किया था ना, तो यहाँ पर मैं दूंगा कि card item dot quantity is equal to equal to one. अगर वन है तभी ये डिसेबल रहे, अदरवाइज ना रहे। सो, यहाँ पर अभी डिसेबल है, लेकिन जैसे मैं टू करूँगा तो ये एनेबल हो जाएगा, ठीक है। सो, देख सकते हैं ये भी हमारा सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। अब रिमूव कार्ड आइटम को भी कर लेते हैं guys. So remove card item के लिए कुछ नहीं करना, कार्ड आइटम में पहले तो जाना है एंड यहाँ पर this dot card service dot remove card item and uh, this dot uh, product dot id, actually not product, card item. Okay, so ये फर्स्ट वाले को मैं रिमूव कर देता हूँ एंड आप देख सकते हैं ये मेरा रिमूव हो चुका है। Okay guys, so most of functionality हमने इसमें इम्प्लीमेंट कर ली है। अब केवल एक बची है, वो है Razorpay payment gateway integration. And जो रेजर पे पेमेंट गेटवे हमारा है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में इसको पेमेंट गेटवे इसमें इंटीग्रेट कर देंगे एंड इसके बाद एडमिन पैनल भी बनाए लेंगे। सो, इसी के साथ हमारा प्रोजेक्ट फिर ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। सो गाइज टू वीडियोस बचे हैं रेजर पे पेमेंट गेटवे का एंड uh, इसके बाद एडमिन पैनल का, ठीक है गाइज। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।